वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, जो लोग इंटरेस्टेड हैं जूनियर असिस्टेंट का हमारा पेड कोर्स शुरू हो चुका है हमारे एप्लीकेशन पर। study for civil services के एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर ये पेड कोर्स एक्सेस कर सकते हैं आप। फोर नाइन्टी नाइन में आप पीडीएफ मटेरियल को एक्सेस कर सकते हैं, रीजनिंग वाले को छोड़ करके। फोर्टीन नाइन्टी नाइन में जो पीडीएफ है उसको आप डाउनलोड करके प्रिंट भी ले सकते हैं। आर ओ आर ओ का हिंदी का कोर्स पूरा आप एक्सेस कर सकते हैं हमारे ऐप में मात्र फोर्टी नाइन रुपीज़ में। टू फिफ्टी वन में आप इसकी पीडीएफ भी एक्सेस कर सकेंगे, प्रिंटेबल, डाउनलोडेबल। तो इस तरीके से हमारे पेड कोर्सेज शुरू हुए हैं। study for civil services के फ्री एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर, जो आपको प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा, और वीपीओ के लिए भी ये कोर्सेज चल रहे हैं, आप चाहें तो इसमें एक्सेस कर सकते हैं। अब आइए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एग्रीमेंट सेक्शन हम लोग करेंगे। एग्रीमेंट पे सबसे पहले एग्रीमेंट इंडिया और एशियन डेवलपमेंट बैंक के बीच। भारत एशियन डेवलपमेंट बैंक साथ आए हैं भारत की राजधानी दिल्ली में एक जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य केंद्र स्थापित करने के लिए। एक क्लाइमेट चेंज और हेल्थ हब सेटअप किया जाएगा दिल्ली में। गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र और प्रोफेशनल एसोसिएशन फुटबॉल लीग जो जर्मनी की है, बुंडेसलीगा, बुंडेसलीगा के साथ समझौता किया महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, जिससे कि फुटबॉल प्लेयर्स की एक टीम बनाई जा सके चौदह वर्ष से कम उम्र की। तो पार्टनर कौन है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट, बुंडेसलीगा। ऑब्जेक्टिव क्या है महाराष्ट्र में फुटबॉल प्लेयर्स की अंडर फोर्टीन टीम बनाना। Ministry of education, ministry of skill development और एंटरप्रेन्योरशिप मेटा के बीच समझौता हुआ है। मेटा शिक्षा मंत्रालय, कौशल विकास मंत्रालय के बीच, तीनों पार्टीज के बीच पार्टनरशिप हुई है कि एक new generation of students, teachers और एंटरप्रेन्योर्स की तैयार की जाए लॉन्ग टर्म गोल के साथ। दो मंत्रालय और मेटा साथ आए हैं। मेटा जो है पहले फेसबुक के नाम से जाना जाता था। अमेजॉन इंडिया ने पांच स्टेट्स के साथ समझौता किया है दिव्यांगों को रोजगार के काबिल बनाने के लिए। पांच स्टेट गवर्नमेंट के साथ समझौता किया है। हरियाणा, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, तमिलनाडु इसमें शामिल हैं। इसका उद्देश्य पांच राज्यों में दिव्यांगों को नए कौशल सिखाना और रोजगार के अवसर प्रदान करना। Goa shipyard limited, Kenya shipyard limited के बीच समझौता किया, किया गया है। शिप डिजाइन और कंस्ट्रक्शन में केन्या शिपयार्ड लिमिटेड को सहयोग अपना प्रदान करेगा Goa shipyard limited. Mali, Burkina Faso और नाइजर जो तीन अफ्रीकन कंट्रीज हैं, इन्होंने सशस्त्र विद्रोह और बाह्य आक्रमण के संभावित खतरों से निपटने के लिए समझौता किया है। इसको जो है charter alliance of Sahel states नामक एक पारस्परिक रक्षा समझौता नाम दिया गया है। तो ये तीन African countries Mali, Burkina Faso और नाइजर आपस में मिलकर के काम करेंगे कि किसी भी देश में कोई एक्सटर्नल एग्रेशन या फिर आर्म्ड इंसर्जेंसी होती तो तीनों देश मिलकर एक दूसरे का सहयोग करेंगे। चाइना और सीरिया के मध्य एक रणनीतिक साझेदारी बनी है। चीन के राष्ट्रपति इलेवेंथ जिनपिंग, जिनको शी जिनपिंग भी कहा जाता है, एशियाई खेलों के पहले सीरिया के साथ राजनयिक बैठकों की श्रृंखला में देखे गए थे और दोनों देशों ने आधिकारिक तौर पर 22 सितंबर 2023 को रणनीतिक साझेदारी अनाउंस की है, सीरिया ने और चाइना ने। नासा और एक्सियोम स्पेस नामक जो कंपनी है अमेरिका की, उन्होंने समझौता किया चौथे निजी अंतरिक्ष यात्री मिशन के लिए। इसको एक्स फोर नाम से जाना जाएगा। आ, मिशन को जनवरी 2024 के पहले लॉन्च करने का लक्ष्य है।
जब लॉन्च होगा तो और भी डिटेल्स हम इसके बारे में आपको फर्दर करंट अफेयर में साझा करेंगे। अपॉइंटमेंट सेक्शन पे आ जाएँगे। अपॉइंटमेंट में सबसे पहले जया वर्मा सिन्हा, railway बोर्ड जो रेल मंत्रालय के अंतर्गत आता है, इसकी नई अध्यक्षा और मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी है। पहली बार ऐसा हुआ है कि railway बोर्ड की अध्यक्ष कोई वुमेन बनी है, तो ये काफी चर्चा में रहा था, तो ये ध्यान रख सकते हैं। इन्होंने स्थान ग्रहण किया था श्री वी के त्रिपाठी का। Srettha Thavisin real estate tycoon Thailand के तीसवें प्रधानमंत्री बन गए हैं। थाईलैंड के तीसवें prime minister. Tharman Shanmugaratnam president of Singapore निर्वाचित हुए हैं। तीन लोगों ने चुनाव लड़ा था अभी राष्ट्रपति चुनाव का सिंगापुर में। ये भारतीय मूल के थर्मन शानमुगरत्नम ये प्रेसिडेंट बन गए हैं सिंगापुर के। राजीव गौबा कैबिनेट सेक्रेटरी बने हुए, इनका कार्यकाल फिर बढ़ा दिया गया है। इगा स्वेटेक ये जो है इन्फोसिस की ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई हैं। इगा स्वेटेक जो है ये किस कंट्री से आती हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए, और ये किस स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड है, जल्दी से आप कमेंट करके बताइए, वरना आगे तो आपको स्पोर्ट्स करंट अफेयर में पता चलता रहेगा, कई सारे इवेंट से जीतती रहती हैं। किस कंट्री से हैं, किस स्पोर्ट्स से हैं, जल्दी से कमेंट करके आप बता सकते हैं। एमरसन मनांगवा ये जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति दूसरी बार नियुक्त हुए हैं। आदिल सुमरीवाला भारतीय एथलेटिक्स महासंघ के अध्यक्ष, इनको वैश्विक एथलेटिक्स के चार उपाध्यक्षों में से एक बनाया गया है। आर माधवन भारती, आर माधवन जिन्होंने अभी फिल्म बनाई थी रॉकेटरी, the Nambi effect, काफी चर्चा में रही थी। भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान एफ टी I I society के अध्यक्ष और संचालन परिषद के अध्यक्ष बने हैं। मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के द्वारा एफ टी टी I के अध्यक्ष की नियुक्ति नियुक्ति की जाती है। शेखर कपूर इससे पहले थे एफ टी I I के अध्यक्ष, इनका कार्यकाल खत्म हुआ, अब आ चुके हैं इनकी जगह R Madhavan. Geetika Srivastava first women charge d'affaires at Indian mission in Pak, first women C D A at Indian mission in Pak. सतहत्तर वर्षों के इतिहास में पहली बार किसी वुमेन को पाकिस्तान में चार्ज डी अफेयर्स बनाया गया था। मनीष देसाई पीआईबी के प्रधान महानिदेशक ही बने हैं। संग्राम सिंह ब्रांड एम्बेसडर बने हैं world athletics wrestling world professional wrestling hub के। सवी सोइन क्वालकॉम इंडिया के वरिष्ठ उपाध्यक्ष, भारतीय कारोबार अध्यक्ष बन गए। इतना कोई जरूरी नहीं है, ये छोड़ सकते हैं इसको। राजेश नंबियार ये नैसकॉम के नए अध्यक्ष बन गए हैं। सातो किलमैन वनुआतु जो आइलैंड है, वनुआतु कंट्री है, उसके ये बन गए हैं प्रधानमंत्री। इसके बाद एन वी रमन पूर्व न्यायाधीश रह चुके हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं, chief justice of India. Singapore international mediation centre के प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थ पैनल के सदस्य ये बने हैं। और राफेल नडाल ये ब्रांड एम्बेसडर बने हैं इन्फोसिस के। सिंधु गंगाधरन ये वाइस चेयरपर्सन ये बनी है नैसकॉम की। क्लेयर कॉन्टिनो क्लेयर कॉन्टिनो ब्रिटेन की नई ऊर्जा सुरक्षा और नेट जीरो के सेक्रेटरी बने हैं, नेट जीरो मिशन के सेक्रेटरी। ये भी भारतीय मूल के हैं, इस वजह से नाम ध्यान रखना यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। भारतीय या गोवा मूल के हैं, ठीक है, तो पोर्टुगीज काफ़ी इन्फ्लुएंस रहा है गोवा में, तो वहाँ से ये आते हैं। बर्नार्डो एरिवेलो ये प्रेसिडेंट ऑफ ग्वाटेमाला बने हैं, ग्वाटेमाला के राष्ट्रपति। प्रमिला मलिक ओडिशा विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। राहुल नवीन प्रवर्तन निदेशालय इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के कार्यवाहक निदेशक बने हैं। जब तक नए निदेशक नहीं आ जाते ईडी के, तब तक यही जो है इन्फोर्समेंट डायरेक्टर के डायरेक्टरेट के डायरेक्टर रहेंगे। सुरेश गोपी मलयाली अभिनेता और राजनेता सत्यजीत रे फ़िल्म एवं टेलीविज़न संस्थान के अध्यक्ष बने हैं और शासी परिषद के अध्यक्ष बने हैं। नीलकंठ मिश्रा अर्थशास्त्री, ये पार्ट टाइम चेयरपर्सन बने हैं unique identification authority of India के। अवार्ड्स एंड ऑनर्स में हम देखेंगे, चौदहवां डॉक्टर राही मासूम रजा साहित्यिक सम्मान नरेश सक्सेना को मिला है, वरिष्ठ कवि हैं। E governance national gold award, ये पंचायती राज मंत्रालय की स्वामित्व ग्राम आबादी आबादी और सर्वेक्षण और ग्राम क्षेत्रों से सुधारित प्रौद्योगिकी के साथ मानचित्रण जो इसका फुल फॉर्म है, village population survey and mapping with improved technology in rural area scheme, जो मिनिस्ट्री ऑफ़ पंचायती राज की स्कीम चल रही है। इसे ई गवर्नेंस गोल्ड पुरस्कार मिला है। स्वामित्व योजना के बारे में एक बड़ा जहर क्वेश्चन बनाया था अभी बीपीएससी ने सिक्सटी नाइन्थ वाले में, पूरे पेज भर के वो क्वेश्चन बनाया था, वो आपको ज़रूर देखना चाहिए, ठीक है। उसका आंसर भी मैंने यहाँ पे लगा दिया है, आपको ज़रूर उसमें देखना चाहिए, काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता लग जाएँगी। खैर, स्वामित्व स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ़ पंचायती राज की है, ये एक बात क्लियर होनी चाहिए। और इसमें ड्रोन से सर्वे करा करके आबाद ग्रामों में ये देखा जाएगा कि लैंड किसकी है, भूमि पार्सल किसको बिलोंग करते हैं, और इस हिसाब से उनको सर्टिफिकेट्स दिए जाएँगे जिस जिसकी जिसकी जो लैंड होगी। इसके लिए टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है। इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड से प्रदान किए गए थे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। सर्वश्रेष्ठ श्रेणी में, राज्यों की श्रेणी में टॉप पर मध्य प्रदेश, सेकंड पर तमिलनाडु, थर्ड पर राजस्थान, उत्तर प्रदेश संयुक्त रूप से। केंद्र शासित प्रदेश में टॉप पर चंडीगढ़, स्मार्ट शहरों की सूची में टॉप पर इंदौर दूसरी बार लगातार, सेकंड पर सूरत, थर्ड पर आगरा। तो इतना ध्यान रख सकते हैं आप। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग global finance central banker report card 2023 में ए प्लस की रेटिंग मिली है शक्तिकांत दास को, जो कि भारत के आरबीआई गवर्नर है इस समय। Miss Earth India, Miss Earth India इसको जीता है प्रियन साइन ने, जो कि राजस्थान से हैं। मिस international India 2023 ये प्रवीणा अंजना ने जीता है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है उदयपुर से। मिस international India. एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है रमन मैग्सेसे पुरस्कार। रमन मैग्सेसे पुरस्कार का पैंसठवां संस्करण इसमें अगर हम देखें तो डॉक्टर रवि कन्नन को मिला है, ये ऑन्कोलॉजिस्ट हैं भारत से, असम से हैं ये। और कोरवी रक्षंद करके हैं, ये बांग्लादेश में जो काम करते हैं, उन्हें मिला है। मरियम कोरोनेल फेरर फिलीपींस से इन्हें मिला है। यूजेनियो लेमोस को तिमोर लेस्ते जो कंट्री है वहाँ से मिला है। तो इन सभी के नाम ध्यान रखिएगा। भारत से कौन है? डॉक्टर रवि कन्नन। ग्रीस की प्रेसिडेंट की तरफ से the grand cross of the order of honour, Greece का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान पीएम मोदी जी को दिया गया था जब ये ग्रीस की यात्रा पर गए थे। वैश्विक नवाचार पुरस्कार अगर हम देखें तो डॉक्टर शांता थोटम को तेलंगाना की मुख्य innovation officer world development organisation की तरफ से इन्हें वर्ल्ड इनोवेशन पुरस्कार दिया गया था। ब्रिक्स इनोवेशन फोरम में वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड इन्हें मिला था शांता थोटम को। मॉस्को में इसका आयोजन हुआ था ब्रिक्स इनोवेशन फोरम का। Lee Kuan Yew exchange fellowship of Singapore, ये फेलोशिप मिली है हिमंत बिस्वा सरमा को। मिस दीवा यूनिवर्स ये श्वेता शारदा को मिला, मिला, मिला है अवार्ड, मतलब कह सकते हैं miss universe, miss Diva universe ध्यान रखिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, मिस यूनिवर्स ये नहीं है, मिस दीवा यूनिवर्स ये बनी है श्वेता शारदा चंडीगढ़ से। मिस यूनिवर्स पाकिस्तानी एरिका रॉबिन बनी है। उसके बाद Norman Borlaug field award, Norman Borlaug field award ये स्वाति नायक को मिला था।
तिरपनवा Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार, ये वहीदा रहमान को इस बार मिला है। वहीदा रहमान को लास्ट ईयर भी वीमेन को मिला था, आशा पारेख को 2022 में 2023 में मिला है वहीदा रहमान को। पच्चीसवां डॉक्टर राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार ये मिला है राजस्थान में महिलाओं के लिए आवासीय संस्थान वनस, वनस्थली विद्यापीठ को। हामिद अंसारी की तरफ़ से मतलब आ, उनके हाथों से ये अवार्ड इन्हें दिया गया था, जो कि हमारे पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। तेरहवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार, डॉक्टर स्वामीनाथन का निधन भी हुआ था अट्ठानवे वर्ष की आयु में, अभी हम obituary में डिस्कस करेंगे ही। तेरहवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार डॉक्टर सुरिंदर को मिला था, जिनको सूरी के नाम से जानते हैं, सूरी सहगल। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार ये हम ज़रूर देखते हैं, ये हाईएस्ट मल्टी डिसिप्लिनरी अवार्ड माना जाता है विज्ञान के क्षेत्र में भारत में। सो यहाँ पे लंबा ज़रूर है, लेकिन सभी कैटेगरीज में आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये पूछा जा सकता है बिल्कुल, ठीक है, अलग अलग कैटेगरीज में मैचिंग में आ सकता है, तो ये आप नोट कर लीजिए। अश्विनी कुमार चंडीगढ़ से जीव विज्ञान में, एम मदिका सुब्बा रेड्डी जीव विज्ञान में, रसायन विज्ञान से अकट्टू बिजू, देवव्रत मैती रसायन विज्ञान में, भौतिक विज्ञान में अनिंद दास, वासुदेव दास गुप्ता, इंजीनियरिंग साइंस में दीप्ति रंजन, रजनीश कुमार, पृथ्वी वायुमंडल महासागर और ग्रह विज्ञान में विमल मिश्रा। खाली नाम ध्यान रखिएगा, इनके इंस्टीट्यूट्स वगैरह नहीं आएँगे आपके एग्जाम में। गणितीय विज्ञान में अपूर्वा खरे, नीरज कयाल, चिकित्सकीय विज्ञान में दीपमान गांगुली। मैं थोड़ा सा स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, आपको भी एग्जाम से पहले एक बार जरूर देख लेना है। गैलेंट्री अवार्ड्स में चार ये कीर्ति चक्र इंपॉर्टेंट रहेंगे, शौर्य चक्र ग्यारह दिए गए थे, नंबर इंपॉर्टेंट रहेगा। कीर्ति चक्र स्वर्गीय श्री दिलीप दिलीप कुमार दास को, राजकुमार यादव को, बबलू राभा को और श्री शंभू राय को। उसके बाद राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार पूरे देश से कुल पिछहत्तर शिक्षकों को प्रदान किया गया था, ठीक है। इसमें उत्तर प्रदेश के शिक्षक थे आसिया फारूकी, प्राइमरी स्कूल अस्ती नगर फतेहपुर से, चंद्र प्रकाश अग्रवाल, शिव कुमार अग्रवाल जनता इंटर कॉलेज बुलंदशहर से, Sudhanshu Shekhar Panda K L international school Meerut से, और doctor Farheen Bano assistant professor ये अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी लखनऊ से। उत्तराखंड के शिक्षक में केवल एक दौलत सिंह गुसाइन, बिहार के शिक्षक श्री अनिल कुमार सिंह, द्विजेंद्र कुमार और ये जो है कुमारी गुड्डी हाई स्कूल सिंघिया किशनगंज बिहार से। राजस्थान के शिक्षक जिन्हें पुरस्कार मिला आशा रानी सुमन को, शीला असोपा को। ये क्रमशः जो है अलवर और जोधपुर से हैं। तो ये सब आप ध्यान रख सकते हैं, अपने अपने राज्य के शिक्षकों का नाम कुल मिलाकर ध्यान रख सकते हैं। पच्चीसवां सीएट क्रिकेट रेटिंग्स अवार्ड में अगर हम देखें तो मेन अवार्ड्स हैं जैसे शुभमन गिल को men's international cricketer of the year, CEAT cricket awards में women international cricketer of the year Deepti Sharma को, best test batsman of the year Kane Williamson को और best international bowler of the year Tim Southee को। फेमस बुक्स ऑथर मैगजीन में my first guide to first aid, ये कायरा जैन की किताब है, ये ट्वेल्थ की एक स्टूडेंट है हरियाणा की, ये काफ़ी पॉपुलर हो रही है इनकी किताब my first guide to first aid. ये स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा हरियाणा के पाँच हज़ार सरकारी पुस्तकालयों में बांटी जाएगी।
चाचा चौधरी चुनावी दंगल, ये कॉमिक पुस्तक है, ये मतलब चुनाव आयोग ने जानबूझ करके जारी किया इसको अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए। खासकर जो नए युवा हैं जो पहली बार वोट करेंगे अगले साल जनरल इलेक्शंस में 2024 में तो वोटिंग के लिए उनको पार्टिसिपेट करने के लिए, अवेयर करने के लिए ये जो है मतलब भारतीय निर्वाचन आयोग और प्राण कॉमिक्स की एक संयुक्त पहल है, चाचा चौधरी और चुनावी दंगल। जिसमें चाचा चौधरी आपको अवेयर करते हुए दिखेंगे कॉमिक के माध्यम से, कार्टून कैरेक्टर की बताएगा कि किस तरीके से वोट देना ज़रूरी है और वोट देने जाना चाहिए। इंपॉर्टेंट डे डेट्स थीम में international day against nuclear testing उनतीस अगस्त को। तेरहवां इंडियन ऑर्गन डोनेशन डे, ये donate organ save life theme इसकी उनतीस अगस्त को। नेशनल sports डे उनतीस अगस्त को ध्यानचंद जी के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। हमारे देश का जो सबसे बड़ा sports अवार्ड है वो भी ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कहलाता है, ध्यान रखिएगा, जिसको पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कहा जाता था। नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज डे तीस अगस्त को, third international day for people of African descent इकतीस अगस्त को, संस्कृत दिवस, वैश्विक संस्कृत दिवस इकतीस अगस्त को, नेशनल न्यूट्रिशन वीक इस बार एक से सात September को मनाया गया था। Healthy diet going affordable for all इस बार थीम थी। नारियल दिवस दो September को होता है। सनातन धर्म दिवस तीन September को होता है। इसमें एक इंपॉर्टेंट घटना हुई है। सनातन धर्म दिवस ये ध्यान रखिएगा, ये इंडिया का नहीं या फिर इंडिया इसको नहीं मनाने वाला है। ये कहाँ पे हो रहा है? संयुक्त राज्य अमेरिका के केंटकी के लुइसविले सिटी के मेयर ने तीन सितंबर को सनातन धर्म दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी, तो ये काफी चर्चा में रहा था। तो कहाँ मनाया गया, मनाया जाएगा ये? यूएस के किस स्टेट में? लुइसविल केंटकी में। तो ध्यान रखिएगा, ये जगह का नाम ये आपसे पूछेंगे, तो इंडिया में नहीं मनाया जाने वाला, ध्यान रखिएगा। छठा राष्ट्रीय पोषण माह, सिक्स्थ नेशनल न्यूट्रिशन मंथ, एक से तीस September को। इस बार इसकी थीम बहुत ज़रूरी है और ये पूछे जाने की लगभग निन्यानवे परसेंट संभावना है ये थीम पूछेंगे। सुपोषित भारत, साक्षर भारत और सशक्त भारत ये थीम है। That means nourished India, literate India, empowered India. इसका मुख्य लक्ष्य छह साल से कम उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली महिलाओं के बीच जो कुपोषण की व्याप्ति रहती थी उसको कम करना है। सबसे पहला ये जो है न्यूट्रिशन मंथ कब मनाया गया था? 2018 में पहली बार इसको मनाया गया था राजस्थान में, राजस्थान के झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट में। राष्ट्रीय शिक्षक दिवस ये पाँच September को होता है, बताया आपको सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बर्थडे पर। साक्षरता सप्ताह इस बार मनाया गया था एक से आठ September को। और अट्ठावनवां अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आठ सितंबर को होता है। वर्ल्ड ईवी डे होता है नौ September को, हिमालय दिवस नौ September को, ये उत्तराखंड गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया था 2015 में। वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे दस September को होता है। नेशनल फॉरेस्ट मार्टिर्स डे ग्यारह September को, international day for south south cooperation बारह September, हिंदी दिवस ये चौदह September को होता है। इंजीनियर दिवस ये पंद्रह September को।
इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे पंद्रह September को। वर्ल्ड ओजोन डे ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन होता है यूपीपीसीएस का, ये सोलह September को होता है। इस बार इसकी थीम थी Montreal Montreal protocol. World patient safety day सत्रह September को, वर्ल्ड बैम्बू डे अठारह September को, इंटरनेशनल पीस डे इक्कीस September को, वर्ल्ड राइनो डे बाईस September को, इंटरनेशनल साइन लैंग्वेज डे तेईस September को, अंत्योदय दिवस पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की अट्ठानवेवीं जयंती पर ये मनाए जाने का निर्णय लिया गया था 2014 में, तब से लगातार हम मना रहे हैं। पच्चीस September को होता है अंत्योदय दिवस। गुड गवर्नेंस डे कब होता है? पच्चीस दिसंबर को होता है, अटल बिहारी वाजपेयी जी के बर्थडे पर। वर्ल्ड फार्मा फार्मासिस्ट डे पच्चीस September को। International day for the abolition of nuclear weapons छब्बीस September. World contraception day छब्बीस September को। वर्ल्ड एनवायरमेंट हेल्थ डे छब्बीस September को। वर्ल्ड टूरिज्म डे सत्ताईस September को। इसकी थीम है टूरिज्म एंड ग्रीन इन्वेस्टमेंट, इस बार ये ध्यान रखिएगा, आ सकता है। वर्ल्ड रेबीज डे होता है अट्ठाईस September को। डिफेंस में आ जाते हैं। सबसे पहला exercise जायद तलवार, ये राशिद पोर्ट दुबई में हुआ था और भारतीय नौसेना और संयुक्त अरब अमीरात के बीच ये हुआ था। भारत के जो दो पोत इसमें पार्टिसिपेट करने गए थे मुख्य वो थे आईएनएस विशाखापट्टनम और INS Trikand. INS Visakhapatnam, INS Trikand. पांचवा भारत ऑस्ट्रेलियाई द्विवार्षिक समुद्री अभ्यास ऑसिंडेक्स ये सिडनी में हुआ था इस बार। Exercise bright star, bright star ये इजिप्ट में हुई थी, केरो एयरबेस में। यहाँ पे मल्टी लेटरल exercise थी तो यूएस, सऊदी अरब, ग्रीस, कतर ये सब भी आए थे। इंडियन एयरफोर्सेस ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। भारतीय नौसेना के लिए पहले डाइविंग सपोर्ट क्राफ्ट का अनावरण किया गया, कहाँ पे? हुगली रिवर पे टीटागढ़ में। टीटागढ़ रेल सिस्टम्स ने भारत का पहला डाइविंग सपोर्ट क्राफ्ट भी बनाया है। Israeli Spike non line of sight anti tank guided missile Israel ने जारी की है, इसको नाम दिया इन्होंने इजरायली स्पाइक। युद्धपोत महेंद्रगिरी का जलावतरण मुंबई में किया गया था। ये एक स्टिल्थ फ्रिगेट है। आईएनएस महेंद्रगिरी क्या है? एक स्टिल्थ फ्रिगेट है। अच्छा, एक चीज यहाँ पे बताना था, ये इजरायली स्पाइक जो है ये इंडियन एयरफोर्सेस ने एक्वायर कर ली है, मतलब इसराइल से खरीद ली है, तो ये उनकी उनकी द्वारा बनाई गई है, लेकिन ये भारत अब इसको यूज करेगा, इंडियन एयरफोर्सेस आईएएफ इसको यूज करेगी। आईएनएस महेंद्रगिरी एक स्टिल्थ फ्रिगेट है, इसको मुंबई में जलावतरित किया गया था। इसके बाद X Q fifty eight A Valkyrie drone, ये किसको बिलोंग करते हैं? ये अमेरिकन एयरफोर्सेस को बिलोंग करते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स एयरफोर्सेस को। भारत का प्रथम मानव रहित हवाई प्रणाली सामान्य परीक्षण केंद्र ये श्री पेरुम्बूर तमिलनाडु में खोला गया है। भारत का पहला मानव रहित हवाई प्रणाली सामान्य परीक्षण केंद्र। इसराइल का advance intelligence gathering aircraft Orion, ये अभी चर्चा में आया था। इंटेलिजेंस सर्विलांस और रिकॉनेसेंस मिशन एयरक्राफ्ट है इसराइल का। इक्कीसवां भारत और फ्रांस का द्विपक्षीय अभ्यास ये वरुण नाम से होता है, ये नेवल exercise है, मैरीटाइम exercise. तटीय सुरक्षा अभ्यास ऑपरेशन सजग सजग ये वेस्ट कोस्ट में किया गया था, इसके द्वारा इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा, भारतीय तट रक्षक बल के द्वारा। संयुक्त सैन्य अभ्यास रिजोल्यूट ड्रैगन ये ईस्ट चाइना सी में हुआ था। जापान के सशस्त्र बल और अमेरिकी सशस्त्र बल के बीच पहली बार ये हुआ था रिजोल्यूट ड्रैगन।
exercise युद्ध अभ्यास ये अलास्का में हुआ था अमेरिका में, भारत और अमेरिका के बीच होता है, ये थल सेना का exercise होता है। ईरान ने मुजाहिर टेन ड्रोन को अनेबल किया है। मुजाहिर टेन टेन ड्रोन ये किसको बिलोंग करता है? ईरान को। बस ये ज़रूरी है। First test of indigenously developed search and rescue kit SARK. Indian Navy ने अपनी मतलब भारत में पहली बार बनी search and rescue kit launch की है सार्क। डीआरडीओ की एक यूनिट ने इसको यहीं पर भारत में डिज़ाइन किया है, विकसित भी किया है। ये लंबी दूरी के गश्ती विमान बोइंग पी एट आई से सार्क का पहला परीक्षण किया गया है। इसमें आठ लोग रह सकते हैं, पंद्रह दिन के लिए भोजन की सुविधा इसमें होती है। तो ये क्या है? एक सर्च और रेस्क्यू किट है। उत्तर कोरिया द्वारा पहली सामरिक परमाणु सशस्त्र पनडुब्बी का अनावरण किया गया था, जो न्यूक्लियर अटैक करने में सक्षम है। इसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है किम कुन ओक के नाम पर। International military technical forum army 2023 ये मॉस्को में आयोजित हुआ था। इंडिया ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था, अपना पवेलियन यहाँ पे अनवेल किया था। Testing of intercontinental ballistic missile Minuteman three Minuteman three को टेस्ट किया था अमेरिका ने। P seven heavy drop parachute system ये hundred percent indigenously developed parachute system Bharat की सेना को मिल, मिल चुका है। P seven H D S Bharat को दो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों का सफलतापूर्वक परीक्षण करते हुए देखा गया इस मंथ। क्या क्या नाम है इनके? नाग और हेलिना। हेलिना को ध्रुवास्त्र भी कहा जाता है। तो ये ट्रायल इनके किए गए थे। तो नाग जो है ये सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, यानी कि सरफेस टू एयर मिसाइल है, और ये है हेलेना हवा से सतह में मार करने वाली। Nag surface to air missile, Helina air to surface missile, anti tank guided missile है दोनों। First drone exhibition को demonstration India India drone Shakti 2023, इसका आयोजन हुआ था एयरफोर्स स्टेशन हिंडन गाजियाबाद में। आयोजन इसका भारतीय वायुसेना ने किया था। इसराइल द्वारा अत्याधुनिक युद्धक टैंक मार्कावा मार्क फाइव का अनावरण किया गया था। इसके बाद शीत युद्ध के बाद नाटो का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास स्टेडफास्ट डिफेंडर, ये कब होना है? 2024 में होगा। जर्मनी, पोलैंड और तीन बाल्टिक राज्यों या देशों में स्टेडफास्ट डिफेंडर नामक अभ्यास ये होगा। तो जर्मनी, पोलैंड और तीन अन्य बाल्टिक देशों में होगा। ये काफ़ी बड़ा होगा, तो जब भी होगा 2024 में, तो इसके बारे में हम अलग से भी देखेंगे। भारत को पहला C two nine five military transport aircraft receive हो गया है। स्पेन की कंपनी एयरबस इसको बना करके भारत को देने वाली है। तो पहले स्पेन जो है सोलह विमान देगा हमको बना करके और सत्रहवां विमान ये एयरबस भारत में ही बनाएगा आकर के। ये एग्रीमेंट हमारा हुआ था, ठीक। दुनिया का सबसे ऊंचा न्योमा एयरबेस का शिलान्यास कहाँ पे किया गया? लद्दाख में। ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये तेरह हज़ार फीट ऊपर बना हुआ है। दुनिया का सबसे ऊंचा एयरफील्ड होगा जब बन जाएगा।
साइंस एंड टेक के सेक्शन पे आ जाएँगे। साइंस टेक में सबसे पहले भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान गुवाहाटी के शोधकर्ताओं ने डॉक्टर राजकुमार थुमर के नेतृत्व में क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज के सहयोग से एक ऐसी टेक्निक डेवलप की है जिससे रेगुलर जो ह्यूमन स्किन सेल्स हैं उनको प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स में विकसित किया जा सकता है, ठीक है। तो प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स के लिए ये टेक्नोलॉजी किसने डेवलप की है? आईआईटी गुवाहाटी के रिसर्चर्स ने। भारत का पहला सूर्य का mission L one, Aditya L one, L one से आशय यहाँ पर लैंग्वेज पॉइंट वन है। इसको छोड़ दिया गया है 2 सितंबर 2023 को ग्यारह बज के पचास ए एम पर सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से, आंध्र प्रदेश से। इसमें किस प्रमोचन यानी, यानी कि रॉकेट का प्रयोग किया गया है? P S L V C fifty seven का, ध्यान रखिएगा। इसका वेट चौदह सौ अस्सी दशमलव सात किलोग्राम है। ये सात पेलोड कैरी करके गया है आदित्य एल वन मिशन। तो ये कुछ बातें आप ध्यान रख सकते हैं। बढ़ते हैं हम लोग आगे। चीन की कंपनी सी ए टी एल की सुपर फास्ट बैटरी ये चर्चा में रही थी। सी ए टी एल नामक कंपनी जो है चाइना की, उन्होंने एक ऐसी बैटरी बनाई है जिससे दस मिनट आप चार्ज करके उस बैटरी से उसको इलेक्ट्रिक व्हीकल में इंस्टॉल करके 400 किलोमीटर तक चला सकते हैं। मात्र 10 मिनट चार्ज करके इलेक्ट्रिक व्हीकल में बैटरी को प्रयोग करके 400 किलोमीटर तक चला सकते हैं। भारत और जापान अपना मून मिशन एक साथ लॉन्च करेंगे जिसका नाम होगा ल्यूपेक्स। अभी इसकी कोई डेट वगैरह या कुछ ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं आया है, लेकिन ल्यूपेक्स अगला अगला चंद संभावित चंद्र मिशन होगा, भारत और जापान मिलकर करेंगे। भारत और जापान का आशय यानी कि भारत की agency Indian space agency ISRO और वहाँ की Japan aerospace exploration agency JAXA. NASA के परसीवरेंस रोवर द्वारा मंगल ग्रह पर ऑक्सीजन का निर्माण किया गया है। जापान ने अपना एक स्वतंत्र मून मिशन स्नाइपर लॉन्च किया है, मून स्नाइपर। ये बता रहे हैं फरवरी 2024 को ये सॉफ्ट लैंडिंग जापान कर सकता है और चंद्रमा की सरफेस पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पांचवा देश बन सकता है। पहला स्वदेशी e tractor C S I R Prima E T eleven. Mechanical engineering engineering research institute केंद्रीय यांत्रिक अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान दुर्गापुर द्वारा विकसित किया गया स्वदेशी ई ट्रैक्टर है, यानी कि ईवी ट्रैक्टर है, इलेक्ट्रिक व्हीकल टाइप चलने वाला ट्रैक्टर है, Prima E T eleven. ISRO द्वारा नभ मित्र नामक अपने अभिनव उपकरण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। मछुआरों की सुरक्षा के लिए इसरो ने बनाया है नभ मित्र। इसकी टेस्टिंग की गई थी निंडकरा में, केरल में। यह उपकरण उपग्रह आधारित संचार प्रणाली समुद्र से समुद्र तक दो तरफा संदेश पाने और भेजने की सुविधा प्रदान करता है, जिससे संकट के समय में फिशरमैन से कांटेक्ट किया जा सके, कम्युनिकेट किया जा सके। State of art autonomous anti drone system powered by AI इसको लॉन्च किया गया है। इसका नाम रखा गया है इंद्रजाल। हैदराबाद बेस्ड एक रोबोटिक फर्म है ग्रीन रोबोटिक्स, उन्होंने एक state of art autonomous anti drone system यहाँ पे लॉन्च किया जो एआई संचालित है। इसका नाम होगा इंद्रजाल। जैसे कई सारे ड्रोन अटैक्स होते हैं उनको रोकने के लिए एंटी ड्रोन सिस्टम की आवश्यकता होती है, तो ऐसा ही कुछ एंटी ड्रोन सिस्टम हैदराबाद की स्टार्टअप ने बनाया है ग्रीन रोबोटिक्स ने।
नासा के जेम्स वेब टेलीस्कोप ने एक इमेज यहाँ पे निकाली है, एक बहुत दूर स्थित तारे की, जिसका नाम है एरिंडल। ये 28 बिलियन लाइट लाइट ईयर्स दूर है। तो ये ध्यान रख सकते हैं थोड़ा, तारे का नाम एरिंडल। भारत में यौन और प्रजनन स्वास्थ्य और अधिकारों के बारे में जागरूकता के लिए एक चैटबॉट जस्ट आस्क लॉन्च किया गया है। यूएनएफपीए ने इसको लॉन्च किया है जस्ट आस्क। जस्ट आस्क का एक और नाम रखा गया है, खुल के पूछो। और इसमें एक चीज़ जो मिसिंग है, जो हम अभी ऐड कर देंगे पीडीएफ में, कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के साथ मिलकर के यूएनएफपीए ने इसको लॉन्च किया है जस्ट आस्क। एमपी गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है यूएनएफपीए के सहयोग लेकर के। जस्ट आस्क नामक एक चैटबॉट लॉन्च किया गया है, जिससे जो टीनेजर्स और यंग अडल्ट्स की जो क्यूरोसिटीज़ होती हैं, उनको शांत किया जा सके। दुर्लभ धातु वेनेडियम की खोज कहाँ पे की गई है? गुजरात के अलंग के पास खंबात की खाड़ी से तलछट के नमूनों में वेनेडियम की खोज यहाँ पे की गई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में भी। वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट वुडन स्ट्रक्चर इसको खोजा गया है कहाँ पे? यूनिवर्सिटी ऑफ लिवरपूल के आर्कियोलॉजिस्ट ने इसको खोजा है कलाम्बो फॉल्स जैम्बिया में। तो ये दो देशों के बॉर्डर पे हम लोग कह सकते हैं पड़ता है, तंजानिया और जैम्बिया के बॉर्डर पर ये वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट वुडन स्ट्रक्चर खोजा गया है। चीन द्वारा एक earth observation satellite Gaofen launch किया गया है। गाओफन ट्वेल्व ज़ीरो फोर इसको लॉन्च किया गया है। विश्व का पहला ह्यूमनाइड रोबोट पायलट इसको किसने लॉन्च किया है? Korea advance institute of sciences and technology ने। ये पायलट सीट पर बैठने के लिए डिजाइन किया गया है। पाईबॉट मतलब पायलट और रोबोट को मिला के पाईबॉट इसको कह दिया है। ह्यूमनाइड रोबोट पायलट योग को नियंत्रित करने और विमान के सभी बटनों को संचालित करने के लिए दोनों हाथों का उपयोग कर सकता है। काफ़ी उन्नत यहाँ पे टेक्निक कोरिया ने यहाँ पे लॉन्च की है, साउथ कोरिया ने, नॉर्थ कोरिया ने नहीं। आईफोन 15 सीरीज में इसरो प्रमाणित जीपीएस तकनीक की सुविधा यहाँ पे यूज़ की जाएगी। इसरो के द्वारा बनाया गया navigation with Indian constellation NavIC सुविधा भी यहाँ पे अवेलेबल है। निपाह वायरस केरल में फिर से आ चुका है। कोझिकोड में निपाह वायरस संक्रमण फिर से हो रहा है। इसको इसको पता लगाने के लिए भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आई आईसीएमआर ने ट्रूनेट जांच की अनुमति दे दी है। समुद्रयान मिशन मत्स्य सिक्स थाउजेंड, इसके बारे में पहले बात कर चुके हैं। Matsya six thousand national institute of ocean technology बना, द्वारा बनाई गई एक सबमरीन होगी बेसिकली। 2.1 मीटर इसका डायमीटर होगा, 9 मीटर लंबाई, 4 मीटर चौड़ाई और 8 मिलीमीटर वाले टाइटेनियम का इसमें इस्तेमाल किया गया है, जो 600 गुना ज़्यादा प्रेशर झेल सकता है, क्योंकि समुद्र के नीचे प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। और जो हमारा समुद्रयान मिशन है, इसमें हमको पनडुब्बी को विभिन्न फेजेस में 6000 मीटर तक की गहराई पर, यानी 6 किलोमीटर तक जाना है नीचे, ठीक है। 5000 मीटर की गहराई पर पहले फेज में इसको मतलब डाला जाएगा समुद्र के भीतर इस सबमरीन को, मत्स्य 6000 को, और 2026 तक इसकी गहराई बढ़ाते बढ़ाते हमको 6000 मीटर तक जाना है।
इसके बाद भारत का पहला ग्राम एटलस, भारत का पहला ग्राम एटलस कहाँ पे लॉन्च किया गया है? गोवा में। मायम गाँव का जैव विविधता एटलस, यानी कि मायम विलेज का बायोडाइवर्सिटी एटलस लॉन्च किया गया है नॉर्थ गोवा में, वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने, और इंडिया स्वस्थ विलेज एटलस इसको कहा जा रहा है। नासा एवं स्पेसएक्स द्वारा चार अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन भेजा गया है। अमेरिका का ये पहला ऐसा लॉन्च है जिसमें सभी एस्ट्रोनॉट्स जो है डिफरेंट कंट्रीज से आते हैं, ठीक है, अलग अलग देशों के चार यहाँ पे एस्ट्रोनॉट्स एक साथ यहाँ पे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की तरफ गए हैं। तो एक एस्ट्रोनॉट जो है यूएस के हैं, एक जो है यूरोपियन स्पेस एजेंसी की तरफ से आए हैं, एक जापान से हैं और एक जो है रशिया से हैं। इसके बाद गूगल की पच्चीसवीं एनिवर्सरी ये मनाई गई थी सत्ताईस सितंबर 2023 को। obituaries में कलियमपुड़ी राधाकृष्ण राव, ये अमेरिकन, इंडियन अमेरिकन स्टैटिस्टिशियन नहीं रहे। इनको इसी साल एक अवार्ड दिया गया था इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक्स 2023। इसके बाद एन विट्ठल, पूर्व केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, आईटी सेक्टर के वास्तुकार कहे जाते हैं भारत में, architect of IT sector in India, N Vittal ये नहीं रहे। राठी कार्तिगेसु, सिंगापुर की भरतनाट्यम नृत्यांगना, नृत्यांगना नहीं रही। Arun Kumar Sinha, director of special protection group SPG के डायरेक्टर ये नहीं रहे। एल एन वलारमती, जब भी कोई स्पेस लॉन्च होता है इसरो का तो उसमें काउंटिंग करते हैं, काउंटडाउन करते हैं थ्री टू वन करके, तो ये नहीं रही काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली वैज्ञानिक एन वलारमती नहीं रही। रमेश कुंतल में ये हिंदी साहित्यकार नहीं रहे। जॉर्जियो नेपोलिटानो इटली के पूर्व राष्ट्रपति नहीं रहे। डेनिस ऑस्टिन नहीं रहे, पावर पॉइंट सॉफ्टवेयर के सह निर्माता। जॉन एडो जॉन एडवर्ड वॉर्नॉक एडोब के सह संस्थापक नहीं रहे। हिथ स्ट्रीक जिम्बाब्वे के पूर्व क्रिकेटर नहीं रहे। सरोजा वैद्यनाथ भरतनाट्यम डांसर ही नहीं रही। गीता मेहता प्रसिद्ध लेखिका नहीं रही। स्कीम्स कैंपेन में सबसे पहले फंगा अभियान, फंगा कैंपेन ये यूनाइटेड नेशंस बायोडाइवर्सिटी का है। इसमें कुल मिलाकर उन्होंने कहा है कि जैसे हम लोग एल्गी के कंजर्वेशन की बात करते हैं, फंजाई को कहीं ना कहीं भूल जाते हैं, मैंग्रोव कंजर्वेशन की बात करते हैं और हम लोग कह सकते हैं कोरल रीफ के कंजर्वेशन के बारे में बात करते हैं, लेकिन फंजाई को भूल जाते हैं। तो फंजाई को भी जो है फ्लोरा और फौना के साथ इंपॉर्टेंस देना चाहिए बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के क्षेत्र में, ये यहाँ पे अभियान है। अश्वनिधि प्रोजेक्ट ये women and child development department का है। अश्वनिधि प्रोजेक्ट जो है इसमें जो ऐसे अटैक विक्टिम्स होते हैं, रेप सर्वाइवर्स होते हैं, उनको इंटरिम फाइनेंशियल रिलीफ रिलीफ दी जाती है बेसिकली, ठीक है। जेंडर बेस्ड जो वायलेंस होती है उसमें जो विक्टिम्स होते हैं उनको कुछ यहाँ पे आश्वासन के तौर पर या फिर हम लोग कह सकते हैं एक करुणा के तौर पर उनकी सहायता करने का प्रयास किया जाता है। चौदह सौ ऐसे विक्टिम्स हैं जिनको दस दशमलव एक सात करोड़ रुपए की राशि यहाँ पे दी गई थी आश्वास निधि के तहत, जिन्हें सीरियस जेंडर बेस्ड क्राइम्स का सामना करना पड़ा था। इसको लॉन्च किया गया था आश्वास निधि को 2018 में।
India United Nations capacity building initiative शुरू किया है इंडिया यूनाइटेड नेशंस ने। India UN for the Global South delivering for development कार्यक्रम के अंतर्गत। इसके बाद भारत मध्य पूर्व यूरोप मेगा आर्थिक गलियारा परियोजना, India Middle East Europe mega economic corridor project, ये काफ़ी महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है। अमेरिका और कई प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के साथ महत्वाकांक्षी भारत पश्चिम एशिया यूरोप आर्थिक गलियारे की घोषणा की गई थी। इस गलियारे की घोषणा अमेरिका, भारत, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, फ्रांस, जर्मनी, इटली और यूरोपीय संघ के राष्ट्राध्यक्षों ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से अलग संयुक्त रूप से की थी। जी ट्वेंटी से शिखर सम्मेलन के साथ नहीं की था, किया था। ये सब चीज़ें बहुत आ, मतलब माइन्यूट है, लेकिन ये पूछ लेते हैं आजकल एग्जाम में, आपने देखा ही होगा किस तरीके से कंफ्यूज करने का प्रयास करते हैं। तो ऐसा लिख देंगे स्टेटमेंट कि भाई India Middle East Europe mega economic corridor project क्या जी ट्वेंटी के अंतर्गत है? नहीं, जी ट्वेंटी से अलग है ये। इसका उद्देश्य क्या है इस कॉरिडोर को बनाने का? इंडिया, मिडिल ईस्ट और यूरोप को जोड़ने वाला एक व्यापक कॉरिडोर नेटवर्क बनाना है। इसमें रेल, सड़क और समुद्री मार्ग शामिल होंगे। इसके साथ ही एक विद्युत केबल, हाइड्रोजन पाइपलाइन और एक हाई स्पीड डेटा केबल को भी इस कॉरिडोर में इंटीग्रेट किया जाएगा। दो आ, मतलब ये जो है शिप टू रेल नेटवर्क, सड़क परिवहन शामिल होंगे। दो गलियारों तक हो, फैले होंगे। पूर्वी गलियारा भारत से अरब की खाड़ी तक होगा, उत्तरी गलियारा अरब की खाड़ी से यूरोप तक का होगा। ठीक है, तो ये आप इसमें सारी डिटेल नोट करिएगा, ये आगे तक भी पूछा जा सकता है अगले साल तक। आयुष्मान भव अभियान ये लॉन्च किया गया था हमारे प्रेसिडेंट जी के द्वारा गुजरात के गांधीनगर से। इसमें आयुष्मान भव पोर्टल का भी शुभारंभ शुभारंभ किया गया था। बांग्लादेश की सरकार ने अटल पेंशन योजना से मिलती जुलती एक स्कीम लॉन्च की है वहाँ पर बांग्लादेश के लोगों के लिए। पेंशन स्कीम बेसिकली है, उसका नाम उन्होंने कुछ नहीं रखा है। उसमें रखा है कि जितना कंट्रीब्यूशन लोग करेंगे, जैसे अटल पेंशन योजना में होता है, उसके अनुसार उनको ओल्ड एज पेंशन मिलेगी। तो कंट्रीब्यूशन आधारित ओल्ड एज पेंशन स्कीम अभी बांग्लादेश ने शुरू की है। स्वच्छता ट्रेन इनिशिएटिव ये अहमदाबाद नगर निगम ने इसको शुरू किया था। ठीक है, इसका उद्देश्य है अपशिष्ट प्रबंधन, अपशिष्ट प्रबंधन यानी कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, स्वच्छता के महत्व के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना। नंदिनी कृषक समृद्धि योजना ये गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश ने शुरू की है। गौवंशीय पशुओं की नस्ल सुधार और दुग्ध उत्पादकता में बढ़ोतरी के लिए जिन एग्जिस्टिंग जो नंद बाबा मिशन चल रहा है उसी के अंतर्गत आई है नंदिनी कृषक समृद्धि योजना। जैसे मिल्क प्रोडक्शन के लेकर क्या इनिशिएटिव चल रहे हैं उत्तर प्रदेश में, उसमें आप जरूर मेंशन कर सकते हैं मेंस एग्जाम में भी। और इसको टेन डिवीजन हेडक्वार्टर सिटीज़ में शुरू किया जाएगा। कहाँ पे शुरू किया जाएगा, उन सिटीज़ के नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं। नंदिनी कृषक समृद्धि योजना दस जिलों में उत्तर प्रदेश में लॉन्च की जाएगी। यही पूछ सकते हैं कि कितने जिलों में, तो दस में। योजना के तहत 25 दुधारू गायों की एक इकाई स्थापित करने की लागत करीब आंकी गई है बासठ लाख पचास हजार रुपए। कुल खर्च का पचास परसेंट अनुदान सरकार यहाँ पर दे सकती है, बाकी आपको खर्च करना पड़ेगा अगर आप एक यहाँ पे दुधारू गायों की एक यूनिट लगाना चाहते हैं उत्तर प्रदेश में तो। यूनिवर्सल पेंशन स्कीम यहाँ पर ट्रांसजेंडर लोगों के लिए यहाँ पे शुरू की है झारखंड की सरकार ने। एलिजिबल बेनिफिशरीज यानी ट्रांसजेंडर्स को झारखंड में एक हज़ार पर मंथ का फाइनेंशियल असिस्टेंस यहाँ पे दिया जाएगा, ऐसा अनाउंसमेंट हुआ। मुख्यमंत्री खिलाड़ी प्रोत्साहन योजना उत्तर उत्तराखंड गवर्नमेंट की स्कीम है। इसके तहत दो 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 हज़ार रुपये और दस दस हज़ार रुपये हर साल की स्कॉलरशिप यहाँ पे दी, दी जाएगी स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स खरीदने में खिलाड़ियों को मदद करने के लिए। स्पोर्ट्स करंट अफेयर में हम लोग देखेंगे स्प्रिंटर दुती चांद को पर चार ईयर का बैन यहाँ पे नाडा द्वारा लगाया गया था। प्रतिबंधित पदार्थों का यूज़ करने का आरोप इन पे लगा था। तीन जनवरी 2023 से इनका बैन प्रभावी माना जाएगा। चार साल के लिए इनको बैन किया गया है। Membership of Indian wrestling federation in wrestling federation में चीज़ें चल रही हैं जो है, जो यहाँ के प्रेसिडेंट थे ब्रजभूषण शरण सिंह, वो पॉक्स बहुत सारे एक्ट्स का सामना कर रहे हैं, सेक्सुअल ऑफेंसेस के इल्ज़ाम रेसलर्स ने लगाए हैं, तो वहाँ पे फंक्शनिंग ठीक से नहीं हो पा रही। तो वर्ल्ड वर्ल्ड फेडरेशन का कहना है कि इंडियन रेसलिंग फेडरेशन अपनी गवर्निंग बॉडी का निर्वाचन कराए और वो नहीं करा पाए अपना इलेक्शन टाइम पर, तब इस वजह से उनकी सदस्यता इंडेफिनिट पीरियड के लिए सस्पेंड कर दी गई है। फीफा महिला विश्व कप में हिजाब पहनकर प्रतिस्पर्धा करने वाली पहली महिला फुटबॉल खिलाड़ी ये कौन बनी? ये बनी है नोहेला बेंजिना। नोहेला बेंजिना मोरक्को से खेलते हुए हिजाब पहनकर फुटबॉल खेलने वाली पहली ये फुटबॉल प्लेयर बनी। मोरक्को महिला विश्व कप के लिए क्वालिफाई करने वाला पहला अरब या फिर नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री बन गया था। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सौ विकेट लेने वाली एसोसिएट देशों की पहली गेंदबाज कौन बनी है? ये नटाया बुछातम बनी है। ये थाईलैंड की गेंदबाज हैं। महिला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में एसोसिएट देश के तौर पर सौ विकेट सौ टी ट्वेंटी विकेट लेने वाली पहली महिला गेंदबाज बनी है। इकतीसवां F I S U world university games, इस पे अभी जो आर एस पेपर हुआ था एक अक्टूबर को, उसमें पूछा गया था कि भारत की रैंक कौन सी थी। भारत की रैंक इसमें है सेवेंथ, ठीक है, आपको पता होना चाहिए भारत की रैंक सेवेंथ है और कुल पदक भारत ने जीते हैं छब्बीस। आर एस में ये सवाल डायरेक्टली आया था। छब्बीसवां खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी पर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड, इसमें यूनाइटेड किंगडम पहले स्थान पर था, भारत यहाँ पर दूसरे स्थान पर था। पदक दोनों के एक ही जैसे हैं, लेकिन ज़्यादा स्वर्ण होने की वजह से टॉप पर यूके है इंटरनेशनल ओलंपियाड ऑन एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स में। फर्स्ट ट्रांसजेंडर क्रिकेटर ये कहाँ से आएंगे? ये ट्रांसजेंडर क्रिकेटर आएंगे कनाडा की महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टीम से। 2024 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में कनाडा टीम खेलेगी और कनाडा की महिला टीम में डैनियल मैकेही को चुना गया है, जो कि पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर ये रहेंगे।
इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 से किसने जीता है? किरण जॉर्ज ने जापान के कु ताहाकाश तकाशी को हरा करके सुपर हंड्रेड मेन सिंगल ये टूर्नामेंट जीत लिया है बैडमिंटन का। World para power lifting championship 2023 इसका आयोजन दुबई में हुआ था। भारत के पावर लिफ्टर परमजीत कुमार ने सीनियर पुरुष में जीत लिया है। मोरास गोंजालेस को हराया था और इस तरीके से नए वर्ल्ड चैंपियन बन गए हैं। यूएस ओपन की बात कर लें तो नोवाक जोकोविच ओपन एरा में सर्वाधिक ग्रैंड स्लैम जी ग्रैंड स्लैम सिंगल्स जीतने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। विजेता यहाँ पर यूएस ओपन 2023 के नोवाक जोकोविच रहे थे, इनका चौथा यूएस ओपन सिंगल्स है। हराया था इन्होंने डेनियल मेडवेडेव को, जो कि रशिया से हैं। महिला एकल में विजेता रही थी कोको गॉफ, ये अमेरिका से, और उप विजेता रही थी यहाँ पर एरिना सेबलेंका बेलारूस से। ठीक है, इसके बाद F I B A football world cup 2023 ये हुआ था फिलीपींस में, इसमें बत्तीस टीमों ने पार्टिसिपेट किया था। स्वर्ण पदक यहाँ पर जर्मनी ने जीता, और ये आप ध्यान रख सकते हैं। दुनिया की पूर्व नंबर वन एक टेनिस खिलाड़ी सिमोना हेलेप पर चार साल का बैन लग गया है, ठीक है। तो इनको, इन पर भी डोपिंग रोधी नियमों को का उल्लंघन करने का आरोप है। इनका बैन अक्टूबर 2026 तक रहेगा। तो सिमोना हेलेप जो है ये कहाँ की हैं? रोमानिया से हैं, ध्यान रखिएगा। और ये किससे एसोसिएटेड हैं? ये टेनिस खेलती थी। Under 16 football championship S A F F की, इसमें छह टीमों ने प्रतिभाग किया था। भारत ने इसको जीता और उपविजेता यहाँ पर रहा था बांग्लादेश। सोलहवां एशिया एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 का ये 50 ओवर फॉर्मेट में हुआ था। इसका आयोजन हुआ था श्रीलंका में, पाकिस्तान में, और इंडिया पाकिस्तान का मैच श्रीलंका में हुआ था। भारत ने इसको जीत लिया है आठवीं बार, दस विकेट से श्रीलंका को फाइनल में हराया था। उपविजेता यहाँ पे श्रीलंका रहा। प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे थे कुलदीप यादव। इस सीरीज में रोहित शर्मा ने दस हजार रन अपने पूरे कर लिए हैं, ये भी याद रख सकते हैं आप। दूसरा एफ आई डी आई महिला शतरंज विश्व चैंपियनशिप, एफ आई डी ई या फाइड विमेंस चेस चैंपियनशिप, इसकी विनर रही थी अलेक्जेंड्रा गारियाशाकिया, अलेक्जेंड्रा गारियाशाकिया रशिया से। एक दिवसीय मैच में सबसे तेज तेरह हजार रन बनाने वाले खिलाड़ी बने हैं विराट कोहली। अभी तक सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड वनडे इंटरनेशनल मैचेस में आ, किसका है? ऑब्वियसली सचिन तेंदुलकर का है, अभी भी अट्ठारह हजार चार सौ छियालीस रन का है। तेरहवीं अंतर्राष्ट्रीय बाइक रेसिंग प्रतियोगिता मोटो जीपी का आयोजन कहाँ पर हुआ था? इस साल इंडिया में हुआ था। मोटो जीपी का आयोजन करने वाला या फिर इसको होस्ट करने वाला भारत इकतीसवां देश बन गया था पूरे विश्व का। उन्नीस टीमों ने पार्टिसिपेट किया था इसमें। फर्स्ट यहाँ पर आया था, फर्स्ट यहाँ पर आए थे इटली से मार्को बेजेसी, मार्को बेजेसी आए थे Mooney V R forty six racing team से इटली से। योगी आदित्यनाथ जी ने ऑफिशियली इनको जो है कप थमाया था। उन्नीस टीमों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट नोएडा में, इस वजह से ज़्यादा जरूरी है।
आगे हम लोग समिट सेक्शन पे आ जाते हैं। इंडिया मेडटेक एक्सपो का आयोजन हुआ था गांधीनगर, गुजरात में। National S C S T hub mega conclave इसका आयोजन गुमला में, उत्तर झारखंड में। यूथ ट्वेंटी दो हज़ार तेईस समिट ये हुई थी वाराणसी में। अठहत्तरवां संयुक्त राष्ट्र महासभा का सत्र हुआ था ये। इसकी शुरुआत नए महासभा अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस ने की थी। डेनिस फ्रांसिस जो है किस कंट्री से आते हैं ये आज पूछा गया था आरएस के पेपर में भी। किस कंट्री से आते हैं ये हमने कराया था, ट्रिनिडाड और टोबैगो से आते हैं। भारत संयुक्त अरब अमीरात, संयुक्त राज्य अमेरिका और इसराइल के आई टू you to समूह ने एक नए संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम की घोषणा की थी। एक नया स्पेस एक्सपीडिशन ये आई टू you to के, के मेंबर्स करेंगे। आई टू you to में कौन आता है ये रट लीजिए आप, बार बार पूछा भी जा रहा है। भारत आता है इसमें और यूएई आता है, यूएस आता है और इसराइल आता है। तो जॉइंट स्पेस वेंचर इस असेंबली में लॉन्च किया था I two U two countries ने। यहाँ पे मेजर हाईलाइट थी। इसके बाद तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन इसका आयोजन हुआ था जकार्ता इंडोनेशिया में। इस बार इसकी थीम रही थी आसियान मैटर्स एपिसेंटर ऑफ या एपिसेंट्रम ऑफ ग्रोथ। इस बार आसियान समिट की मेजबानी और अध्यक्षता किसने की थी? इंडोनेशिया ने। इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो ने सम्मेलन को संबोधित किया था। आसियान नेताओं ने अन्य मुद्दों के अलावा म्यांमार के राजनीतिक संकट की भी चर्चा इसमें की थी। बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन और अठारहवां ईस्ट एशिया समिट संयुक्त रूप से, या फिर हम लोग कह सकते हैं ये दोनों का ही आयोजन कहाँ पर हुआ? एक बार फिर से जकार्ता इंडोनेशिया में। मेजर हाईलाइट है कि भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी के अंतर्गत पीएम मोदी जी ने अनाउंस किया कि तिमोर लेस्ते में दिल्ली नामक जगह पर एक भारतीय दूतावास खोला जाएगा। तो दिल्ली जो है ये किससे मिलता जुलता टर्म है? दिल्ली से। तो दिल्ली से दिल्ली को मिलाने की बात पीएम मोदी जी ने की थी यहाँ पे, ठीक है। तिमोर लेस्ते में भारत एक नया अपना दूतावास खोलेगा एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन ये बहुत ज़रूरी है। जब ये अनाउंस हुआ था या फिर जब हमने अध्यक्षता ग्रहण की थी तब इसके बारे में क्वेश्चन आए थे, अब ये खत्म हुआ है तब भी क्वेश्चन आ सकते हैं। भारत के पास 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक की अध्यक्षता रही यहाँ पे। ये डेट इंपॉर्टेंट है। इसका कल्मिनेशन कहाँ पे हुआ? भारत मंडपम में हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी और कन्वेंशन सेंटर न्यू दिल्ली में। कब हुआ था? 9 से 10 सितंबर के बीच। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन समाप्त होने के बाद औपचारिक रूप से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किसको चली गई है? ये चली गई है ब्राजील के राष्ट्रपति लुइस इना, इसा, इनासियो लूला डी सिल्वा को। तो लूला डी सिल्वा या फिर ब्राजील अब अध्यक्ष बन गए हैं जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 के या फिर जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस के। मेजर हाईलाइट ये भी रही कि राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और चीन के इलेवेंथ जिनपिंग ये यहाँ पर नहीं शामिल हुए। चीन के राष्ट्रपति और रशिया के राष्ट्रपति यहाँ पे शामिल नहीं हुए, फिर भी सक्सेसफुल माना जा रहा है क्योंकि जो कंसेंसस होता है, अंत में जो विजन स्टेटमेंट दिया जाता है, वो यहाँ पे कह सकते हैं संयुक्त रूप से दिया गया। इस बार भारत ने सम्मेलन में बांग्लादेश, मिस्र, Mauritius, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यूएई को अतिथि देश के रूप में बुलाया था, क्योंकि जो जिसके पास चेयर होती है वो गेस्ट कंट्रीज़ को इनवाइट कर सकता है। सम्मेलन के तीन मुख्य सेशन हुए थे one family, one earth, one future विषय पर आधारित थे। प्रधानमंत्री मोदी जी ने शिखर सम्मेलन के उद्घाटन के साथ ही वैश्विक नेताओं से बातचीत से बनी सहमति के बाद अफ्रीकी संघ को इस वैश्विक मंच के इक्कीसवें सदस्य के रूप में शामिल होने की घोषणा कर दी थी। तो अब जो है जी ट्वेंटी अब बढ़कर के क्या हो गया, जी ट्वेंटी वन हो चुका है, क्योंकि इसमें अफ्रीकन यूनियन भी पूरा शामिल हो गया है। ये बहुत ज़रूरी है। तो इसका एक मेजर हाईलाइट ये रहा कि अब जी ट्वेंटी अब जी ट्वेंटी वन हो गया है, क्योंकि अब अफ्रीकन यूनियन इसमें ऑफिशियली शामिल हो चुका है। भारत ने जी ट्वेंटी में जो अपने विजन स्टेटमेंट्स बताए थे उसमें क्या है, वित्तीय समावेशन को बढ़ाना, यूपीएससी ने भी पूछा था। डिजिटल सार्वजनिक डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी संरचना को मजबूत करना, उभरती अर्थव्यवस्थाओं के लिए बहुपक्षीय विकास बैंकों का विस्तार करना, ग्लोबल साउथ की आवाज़ बनना और पर्यावरण स्थिरता सुनिश्चित करना, यह प्रमुख लक्ष्य रहे थे। इस सम्मेलन में सदस्य देशों के बीच सहमति के साथ G twenty New Delhi leaders summit declaration को जो है अंगीकार किया गया था, यानी कि अडॉप्ट किया गया था। ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस की घोषणा की गई। वैश्विक स्तर पर पेट्रोल में इथेनॉल के सम्मिश्रण को बढ़ाकर 20 परसेंट लाने की अपील की गई। जी ट्वेंटी देशों से इस पहल में शामिल होने का आग्रह किया गया। कई प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के साथ 9 सितंबर 2023 को भारत, पश्चिम एशिया, यूरोप आर्थिक गलियारे जिसके बारे में बात कर चुके हैं, इसकी भी इसकी भी घोषणा की गई थी। 28 फीट ऊंची नटराज की मूर्ति लगाई गई थी, जो विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा है। लॉस्ट वैक्स कास्टिंग टेक्निक से इसको बनाया गया था प्रतिमा को, अष्ट धातुओं का प्रयोग इसमें किया गया था। इस सम्मेलन की आधिकारिक भाषा क्या थी? अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पेनिश थी। इसमें भारत मंडपम में मेगा प्रदर्शनी Bharat the mother of democracy नाम से पोर्टल भी लॉन्च किया गया था। वसुधैव कुटुंबकम, one family one earth one future इसका मुख्य विषय था। ये सब आप जो है इंग्लिश मीडियम में भी नोट कर लीजिए, सब आपको ये पता होना चाहिए। और जितने भी क्वेश्चन इस साल जी ट्वेंटी से बने हैं उनको भी एक बार रिकॉल आपको कर लेना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन इसका आयोजन, आयोजन हुआ था ग्वालियर में, मध्य प्रदेश में। तो एमपी के करंट अफेयर के लिहाज से जरूरी हो सकता है। एमपी पीसीएस का अभी एग्जाम भी है आपका दिसंबर में सत्रह को। बारहवां इंटरनेशनल गवर्नमेंट कम्युनिकेशन फोरम, ये शारजाह संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित हुआ था। India Saudi Arabia investment forum इसका आयोजन हुआ था न्यू दिल्ली में, ग्यारह सितंबर को इसका आयोजन हुआ था।
G seventy seven plus China summit. G seventy seven जो कि वर्ल्ड डेवलपिंग कंट्रीज़ का एक ऑर्गेनाइजेशन माना जाता है, इन्होंने अपनी मीट की थी हवाना क्यूबा में 2023 में। इस समिट में कहा गया था कि science technology and innovation day in the south के रूप में मनाया जाएगा 16 September को। 16 September को वर्ल्ड ओजोन डे भी होता है, तो ये ध्यान रख सकते हैं आप, ठीक। इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव 2023 इंदौर मध्य प्रदेश में इसका आयोजन हुआ था, इंदौर मध्य प्रदेश में। Brilliant convention centre Indore Madhya Pradesh में। इंटरनेशनल ट्रेड शो का आयोजन हुआ था ग्रेटर नोएडा में, और यूपी सीडा ने यहाँ पे स्टॉल डिज़ाइन में प्राइज जीता था उत्तर प्रदेश के ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। छब्बीसवां नेशनल ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस 2023 ये इंदौर मध्य प्रदेश में हुआ था। Developed India empowered citizens theme थी। खामरी मो सिक्किम हेलो सिक्किम कार्यक्रम भारतीय नौसेना इसमें आयोजित कर रही है। एक आउटरीच कार्यक्रम है, इसमें तीन चरणों में एक कह सकते हैं मोटर कार अभियान का आयोजन होगा। तो कौन कौन सी सिटीज़ वगैरह इसमें शामिल है ये आप देख लीजिए। अब 22 दिनों तक ये अभियान चलेगा। Messrs Maruti Suzuki India limited के साथ इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड इसमें फ्यूल पार्टनर के रूप में शामिल हुआ है। तो कहाँ से कहाँ तक यात्रा होनी को तीसरे चरण में कोलकाता, भुवनेश्वर, विशाखापट्टनम, हैदराबाद, पुणे। पहले चरण में महू, झांसी, वाराणसी, लखनऊ, ठीक है, बागडोगरा इसमें शामिल हैं। दूसरे चरण में गंगटोक से शुरू होकर सिक्किम के अंदर अंदर की यात्रा होगी। तो ये सब देख सकते हैं आप, जहाँ जहाँ जिस जगहों से गुजरेगा वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। United Nations climate ambition summit New York America में इसका आयोजन हुआ था। चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत जो सामूहिक रूप से वैश्विक उत्सर्जन, वैश्विक ग्रीन हाउस उत्सर्जन के 42 परसेंट भाग के लिए उत्तरदायी हैं, वो इसमें शामिल ही नहीं हुए थे, ठीक है। तो ये आयरनी रही कि United Nations climate ambition summit हुई और जो, जो सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जित करते हैं देश, वो इसमें शामिल ही नहीं हुए। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की पांचवी क्षेत्रीय बैठक हुई थी किगाली रवांडा में। जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्रियों की बैठक वाराणसी में हुई थी। यूथ ट्वेंटी की भी हुई थी यहाँ पे। दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में तपेदिक को समाप्त करने के लिए मंत्री स्तरीय बैठक गांधीनगर गुजरात में हुई थी। इसमें गांधीनगर डिक्लेरेशन को अपनाया गया था। बाँध सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हुआ था जयपुर राजस्थान में। इसका उद्घाटन किसने किया था? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने। रैंक्स रिपोर्ट इंडेक्स में अगर हम देखें तो Time hundred next the emerging leaders shaping the world सूची में शामिल थी हरमनप्रीत कौर, नंदिता वेंकटेशन और वीनू डेनियल भारत से। केवल भारतीयों का नाम ध्यान रखना है, पूरे सौ का नहीं ध्यान रखेंगे। वैश्विक व्यापार सांख्यिकी समीक्षा आई थी, इसमें वैश्विक माल व्यापार निर्यातक श्रेणी में शीर्ष दो देश हैं चाइना, अमेरिका, भारत का स्थान अट्ठारहवां। वैश्विक माल व्यापार आयातक श्रेणी में शीर्ष दो देश कौन है?
इसमें अमेरिका टॉप पर है, चाइना सेकंड पर आ गया, इंडिया की रैंक इसमें नौवीं है। वाणिज्यिक सेवाओं में वैश्विक व्यापार निर्यातक श्रेणी में टॉप पर अमेरिका, सेकंड पर यूके, सेवेंथ पर इंडिया और वाणिज्यिक सेवाओं में वैश्विक व्यापार आयातक श्रेणी में शीर्ष दो कौन है? अमेरिका और चाइना, इंडिया नाइन्थ पर। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं, इंग्लिश में भी गिवन है, इसको आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं। Index of economic freedom of the world 2021 की रिपोर्ट ये 2023 के मतलब मिड में आई, ध्यान रखिएगा। फ्रेजर इंस्टीट्यूट की है ये। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में इन्होंने शीर्ष पर रखा है सिंगापुर को, सेकंड पर हांगकांग को, थर्ड पर स्विट्जरलैंड को। भारत को इन्होंने सत्तासीवां स्थान दिया है, 87। भारत में यूपीआई से भारत की नॉमिनल जीडीपी के 50 परसेंट के बराबर तक का लेन देन किया गया है, वर्ल्ड बैंक की इस रिपोर्ट में बताया गया है। और इसमें कहा गया है कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के सबसे बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण भारत ने किया है पूरे देश में। डीबीटी कब से शुरू किया गया था? 2013 से शुरू किया गया था, ध्यान रखिएगा, एक जनवरी 2013 से। द जेंडर स्नैपशॉट रिपोर्ट 2023 से किसने जारी की थी? यूएन वीमेन ने, United Nations Department of Social and Economic Affairs ने। इन्होंने कहा था कि कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस ये रिपोर्ट प्रदान करती है सत्रह सस्टेनेबल गोल्स जो जेंडर इक्वलिटी से एसोसिएटेड हो सकते हैं। इन्होंने कहा था कि world is failing women and girls, growth अच्छी नहीं है, S D G related to women के बारे में ये उन्होंने कहा था। अब आ जाते हैं हम लोग एमसीक्यू सेक्शन पे। पहला एमसीक्यू एसोसिएटेड है कोलकाता मेट्रो के अपग्रेडेशन से। कोलकाता मेट्रो अब तक स्टील थर्ड का इस्तेमाल करता था, स्टील थर्ड रेल का। अब कंपोजिट एल्युमिनियम थर्ड रेल का इस्तेमाल किया जाएगा। Composite aluminium third rail standard का use London, Moscow, Berlin, Munich और इस्तानबुल जैसे महानगर कर रहे हैं जहां पर मेट्रो चलती है। तो इसका उद्देश्य क्या है? एफिशिएंसी को इंक्रीज करना और कॉस्ट को रिड्यूस करना। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर कोलकाता मेट्रो के अपग्रेडेशन के बारे में सही है। आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन यहाँ पे सही है, डी। अगस्त 2023 में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने 1 जनवरी 2023 से मजदूरों के लिए न्यूनतम मजदूरी में कितने रुपए प्रतिदिन की बढ़ोतरी की है? तो आरएस के लिए जरूरी था, अब आरएस का एग्जाम हो चुका है। अब आगे के लिए आप देखिए इसमें छब्बीस रुपये प्रतिदिन की इसमें बढ़ोतरी की गई थी। निम्नलिखित में से किस देश ने अगस्त 2023 में सरकारी स्कूलों में मुस्लिम महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र अबाया पर प्रतिबंध लगा दिया था? तो सेकुलरिज्म पॉलिसी चलती है लाइसाइट करके फ्रांस में। उन्होंने कहा है कि जो लूज फिटिंग बॉडी लॉन्ग जो आ, कह सकते हैं गारमेंट पहना जाता है, अब वो नहीं पहना जा सकेगा क्लासरूम्स में। फ्रांस ने इस पर बैन लगा दिया है, ऑप्शन नंबर बी। इसरो के चंद्रयान थ्री मिशन के प्रज्ञान रोवर ने दक्षिणी ध्रुव के पास चंद्रमा की सतह पर सल्फर की मौजूदगी की सफलतापूर्वक पुष्टि की है, ये सही है। इसके बाद सितंबर 2023 में ही भारत ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर O E M L International Organisation for Legal Metrology जारी करने वाला विश्व का तेरहवां देश बन गया है।
तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. Press और आवधिक पंजीकरण विधेयक 2023 कब पारित किया गया था? इसको पारित किया गया था 3 अगस्त 2023 को। इस नए अधिनियम से प्रेस और पुस्तक पंजीकरण अधिनियम अठारह सौ सड़सठ को निरस्त कर दिया जाता है। तो press and registration books of books act 1867 यह कानून था, अब इसको निरस्त कर दिया है, नया कानून आया है प्रेस और आवधिक पंजीकरण विधेयक 2023। फॉक्सकॉन टेक्नोलॉजी ग्रुप के संस्थापक टेरी गॉ ने वर्ष 2024 में एक स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में ताइवान के राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ने की घोषणा की थी। ये सही है। सितंबर 2023 में वैश्विक स्वास्थ्य संगठन ने गुजरात डिक्लेरेशन के नाम से डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का परिणाम दस्तावेज जारी किया था। ये सही है। आंसर सही हो जाएगा C, one and two both correct, C. Gujarat के जामनगर में डब्ल्यू एच ओ वैश्विक पारंपरिक चिकित्सा केंद्र जो है स्थित है। ये पूछा भी जा चुका है जब ये एस्टैब्लिश हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस देश के राष्ट्रपति को 26 जनवरी 2024 को गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है? आमंत्रित किया है अमेरिका के राष्ट्रपति को, जो बाइडेन को, ऑप्शन नंबर ए। सितंबर 2023 में केंद्र सरकार ने एक देश एक चुनाव यानी वन नेशन वन इलेक्शन के लिए किसकी अध्यक्षता में आठ सदस्यीय समिति का गठन किया था? तो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में वन नेशन वन इलेक्शन पर अपने सुझाव देने के लिए कमेटी बनाई गई है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। कौन कौन इसमें शामिल है सब यहाँ पे देखिए, क्योंकि इसमें यही पूछ सकते हैं कि कौन इसमें नहीं शामिल है। केंद्रीय मंत्री गृह मंत्री अमित शाह हैं, अधीर रंजन चौधरी हैं, राज्यसभा में विपक्ष के पूर्व नेता गुलाम नबी आज़ाद हैं, पंद्रहवें वित्त आयोग के पूर्व अध्यक्ष एन के सिंह और समिति के अन्य सदस्य ये हैं। अगस्त 2023 में असम सरकार ने नॉलेज हब और Assam institute of urban affairs स्थापित करने की एक महत्वाकांक्षी योजना को पेश किया था। दोनों पहलों को असम के मुख्यमंत्री के नेतृत्व में शुरू किया गया है, इस पर लिखा है। ये यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा क्योंकि इसको शुरू किया गया है led by housing and urban minister Ashok Singhal. इसका उद्देश्य राज्य में अत्याधुनिक शहरी नियोजन अवधारणाओं विशेषज्ञता को लागू करना है। ये सही। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें वन एंड थ्री ओनली सही, one and three only C. केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने वैश्विक स्तरीय अत्याधुनिक विजाग या वाइजैग अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल का उद्घाटन कहाँ पे किया? विशाखापट्टनम पोर्ट से, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, विशाखापट्टनम बंदरगाह। जुलाई 2023 में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा राज्य में कहाँ पर भारत के प्रथम हाइड्रोजन ईंधन प्लांट की स्थापना की मंजूरी दे दी गई है? तो ये कहाँ पे बनेगा? भारत का पहला हाइड्रोजन फ्यूल प्लांट ये बनेगा जमशेदपुर में, ऑप्शन नंबर बी जमशेदपुर में। भारत के पहले हाइड्रोजन प्लांट से जुड़े स्टेक होल्डर्स कौन होंगे? Tata Motors Limited, Cummins Inc, US के संयुक्त उद्यम TCPL green energy solution private limited.
राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक के बारे में क्या सही है? राष्ट्रपति स्वीकृति मिल गई और ये अमेंडमेंट एक्ट बन चुका है ग्यारह अगस्त 2023 को। ये बिल जो है लोकसभा में तीन अगस्त को पेश किया गया था, राज्यसभा में सात अगस्त को पेश किया गया था, प्रेसिडेंट असेंट मिला इसको ग्यारह को। उन्नीस मई 2023 से लागू माना जाएगा, यानी बैक डेट में, क्योंकि ये भी नियम होता है कि तब से प्रवृत्त माना जाता है जब से राष्ट्रपति इसकी अनुशंसा करते हैं, तो इसको 19 मई 2023 से लागू माना जा रहा है बैक डेट में, ये इंपॉर्टेंट है। हमारा आंसर हो जाएगा डी, सारे कथन यहाँ पे सही है, क्योंकि ये लास्ट स्टेटमेंट है, इसी से क्वेश्चन बन सकता है कि इफेक्टिव कब से माना गया है, तो इफेक्टिव माना गया है पेश होने से पहले 19 मई 2023 को। निम्नलिखित में से किस बैंक ने UPI interoperable digital rupee mobile application launch किया है? इसको लॉन्च किया कैनरा बैंक ने, यानी कि अपने अपने यूपीआई से रुपए निकाल करके आप उसे डिजिटल रुपी में कन्वर्ट कर सकते हैं, डिजिटल रुपी को वापस यूपीआई में भेज सकते हैं, तो इंटर ऑपरेबल ये एप्लीकेशन लॉन्च किया है कैनरा बैंक ने। अगस्त 2023 में कनाडा सरकार ने जंगल में आग लगने के कारण देश के ब्रिटिश कोलंबिया क्षेत्र में आपातकाल की घोषणा कर दी थी। और सेकंड है, केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने आंध्र प्रदेश के पार्वतीपुरम मन्यम जिले में केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी है। तो पार्वतीपुरम जिले के सालुरु में सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश की जाएगी, आधारशिला रख दी गई है। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा one and two both correct, C. C यहाँ पे सही है। उसके बाद केंद्र सरकार ने अवैध खनन पर अंकुश लगाने के लिए खनन प्रहरी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है, ये सही है। इसके बाद जी ट्वेंटी नेतृत्व शिखर सम्मेलन की पूरी संध्या पर संस्कृति मंत्रालय ने भारत लोकतंत्र की जननी यानी कि India mother of democracy portal launch किया था, सही। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा C, one and two both correct, C. कृषि और प्रसंस्करण या प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण एपिटा ने अमेरिका को हवाई मार्ग से किस फल की पहली परीक्षण खेप का निर्यात किया है? तो फ्रेश पोमेग्रेनेट ही भेजे गए हैं, यानी कि ताज़े अनार, option number A. Pomegranate production में यानी अनार के उत्पादन में भारत पूरे विश्व में सेवेंथ पर है और मेजर अनार उत्पादक राज्य भारत के कौन से? महाराष्ट्र है, गुजरात, कर्नाटक, राजस्थान, आंध्र प्रदेश। अगस्त 2023 में असम गुवाहाटी का लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोलोई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा डिजी यात्रा सुविधा शुरू करने वाला नॉर्थ ईस्ट का पहला एयरपोर्ट बना, सही। और Tokyo electric power company TEPCO जो कि फुकुशिमा न्यूक्लियर पावर प्लांट का ऑपरेटर है, इसने रेडियो एक्टिव वाटर जो है पैसिफिक ओशन में छोड़ना शुरू कर दिया है, जिससे काफ़ी वहाँ पे लोग विरोध कर रहे हैं। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा C, one and two both correct, C C. अगस्त 2023 में कितने और हवाई अड्डों में डिजी यात्रा सुविधा शुरू की गई थी? डिजी यात्रा सर्विस अगस्त 2023 में एक्सटेंड की गई थी छः एयरपोर्ट्स में। छः एयरपोर्ट्स कौन कौन से हैं? अहमदाबाद, कोची, लखनऊ, जयपुर, गुवाहाटी।
द वैक्सीन वॉर पहली भारतीय फ़िल्म बन गई जिसका गाना 5 सितंबर 2023 को टाइम स्क्वायर पर लॉन्च किया गया है। इस फ़िल्म के निर्देशक हैं Shri Vivek Agnihotri, option number C, Vivek Agnihotri. अगस्त 2023 में मुख्यमंत्री जो मध्य प्रदेश के हैं शिवराज सिंह चौहान ने और केंद्रीय नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने संयुक्त रूप से मध्य प्रदेश में दतिया हवाई अड्डे की आधारशिला रखी है। तो दतिया एयरपोर्ट जो है ये पचास करोड़ रुपए की लागत से बनेगा और फरवरी 2024 तक पूरा हो पाएगा, ये इसमें कहा गया है। ये पहला वाला तो आप देख ही चुके हैं। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा one and two both correct, C. भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने 4 सितंबर 2023 को एडॉप्ट हेरिटेज 2.0 प्रोग्राम के तहत ई परमिशन पोर्टल लॉन्च किया है। एडॉप्ट हेरिटेज 2.0 प्रोग्राम कब लॉन्च किया गया था? एडॉप्ट हेरिटेज प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था 2017 में और 27 सितंबर 2017 को लॉन्च किया गया था, ऑप्शन नंबर बी। विश्व की सबसे ऊँची मोटरेबल रोड के बारे में क्या सही है? B R O border road organisation ने कहा है कि उमलिंगला पर जो 19,400 फीट ऊँची सबसे ऊँची बॉर्डर रोड है जो बनी थी 2021 में अगस्त में, अब उससे भी बड़ी एक रोड बना रहे हैं बना रहा है बी आर ओ लिकारू मिगला फुक्शे। यहाँ पर जो है विश्व की सबसे ऊँची मोटरेबल रोड बनेगी और ये उमलिंगला पास पर बनी रोड से भी ऊँची रोड बन जाएगी, इसमें कहा गया है। तुम्हारा आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा all of the above correct, तीनों स्टेटमेंट इसमें सही है। इसमें कहा जा रहा है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से रोड महज तीन किलोमीटर दूर होगी। भारत ने निम्नलिखित में से किसके साथ मिलकर देश का पहला white label UPI ATM launch किया है? तो ये जापान के साथ मिलकर के लॉन्च किया है, option number A. Japanese company है हिताची, इसके साथ मिलकर के एनपीसीआई ने व्हाइट लेबल एटीएम लॉन्च किया है। यूपीआई एटीएम ग्राहक को United Payments of India UPI app का उपयोग करके बैंक खातों से नकदी निकालने की अनुमति देता है। मतलब यूपीआई के माध्यम से आप एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं, उसमें कार्ड की आवश्यकता नहीं पड़ती है। एक भारत श्रेष्ठ भारत फ़ूड फेस्टिवल के बारे में क्या सही है? इसका आयोजन 18 से 20 अगस्त के बीच हुआ था नई दिल्ली में। पर्यटन मंत्रालय द्वारा विभिन्न राज्य सर, राज्य सरकारों के शासित प्रदेशों के सहयोग से इसको आयोजित किया गया था, सही। इसके बाद है कि इसका एम था rich culinary diversity of India को सेलिब्रेट करना, ये भी सही। आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन यहाँ पे सही हैं। निम्नलिखित में से किस सर्वो देश के सर्वोच्च न्यायालय ने गर्भपात को अपराध न मानकर उसे अपराध के दायरे से हटा दिया है, इसको डीक्रिमिनलाइज किया है अबॉर्शन को मैक्सिको ने। मैक्सिको। किस देश के वैज्ञानिकों के वैज्ञानिकों ने लैब में बिना स्पर्म और डिम्ब के विश्व का पहला कृत्रिम मानव भ्रूण का मॉडल विकसित किया है? ये इसराइल ने किया है, ऑप्शन नंबर बी इसराइल। पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी प्रजाति का एक उन्नत भ्रूण केवल स्टेम सेल कोशिकाओं के माध्यम से बना लिया गया बिना स्पर्म और डिम्ब के।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? त्रिपुरा में छप्पन संगठनों का एक संगठन Roman script for Kokborok Choba के बैनर तले कोक बोरोक भाषा के लिए रोमन लिपि को अपनाने के लिए मांग पर ये प्रदर्शन हुए थे। भदरवाह, राजमाश और सुलाई हनी जो है डोडा को बिलोंग करती है रामबन डिस्ट्रिक्ट को। जम्मू कश्मीर में इनको जीआई टैग भी प्रदान किए गए हैं, सही। आंसर हो जाएगा C, one and two both correct, C. Madhya Pradesh में देश की पहली सोलर सिटी सांची का लोकार्पण किसने किया? तो यहाँ के जो है मुख्यमंत्री जी ने किया है, शिवराज सिंह चौहान ने, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। जीका वायरस के बारे में क्या सही है? मुंबई में एक व्यक्ति को इससे संक्रमित पाया गया था। एडीज मच्छरों से फैलती है और डेंगू चिकनगुनिया भी, जो डेंगू चिकनगुनिया के लिए भी उत्तरदायी है, एडीज मॉस्किटो। जीका वायरस की खोज सबसे पहले युगांडा में की गई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा डी। यहाँ पे सारे कथन सही हैं, डी। सागो साबुदाने को जीआई टैग दिया गया। ये कहाँ का साबुदाना है? ये साबुदाना है आप, आपका तमिलनाडु का। ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु का। श्रीनगर में Indira Gandhi memorial tulip garden को एशिया के सबसे बड़े पार्क के रूप में बुक ऑफ रिकॉर्ड्स लंदन में दर्ज किया गया है। इसके बाद हरदीप सिंह पुरी जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं, इनके अनुसार डेढ़ one point five million tulip bulbs को, जो कि डिफरेंट वैरायटीज़ के हैं, उसको इस गार्डन में लगाया गया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, one and two both correct, C. Odisha के किस उत्पाद को अभी जीआई टैग मिला है? तो इसकी पूरी लिस्ट हम बना देंगे अभी, ये अलग अलग क्वेश्चंस की जगह एक पूरी लिस्ट मिल जाएगी आपको पीडीएफ में कि ये जीआई टैग है और ये उसका प्रोडक्ट है, मतलब जिस स्टेट को बिलोंग करता है वो और प्रोडक्ट का नाम। तो ये चावल है, काला जीरा चावल से जो है राइस, काला जीरा राइस, इसको जीआई टैग मिला है कोरापुट डिस्ट्रिक्ट ओडिशा से। अगस्त 2023 में किस राज्य के चोकुआ राइस को जीआई टैग मिला है? चोकुआ राइस बिलोंग करता है असम को। ऑप्शन नंबर ए। भारत के पहले underground power transfer transformer centre के बारे में क्या सही है? मल्लेश्वरम बेंगलुरु में भारत के पहले 500 किलोवाट वोल्ट एम्पियर वाले अंडरग्राउंड पावर ट्रांसमिशन स्टेशन का उद्घाटन किया गया। सही। इस सेंटर का उद्घाटन वहाँ के ऊर्जा मंत्री ने किया है और वहाँ की कंपनी ने इसको बनाया है। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें सी, इसमें डी होगा, सारे कथन यहाँ पे सही हैं, डी। केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय ने सरकारी उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों से स्नातक चिकित्सा शिक्षा प्राप्त करने वाले छात्रों के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण मंजूर किया है? ये प्रस्ताव किसने भेजा था? ये यूनियन टेरिटरी पुडुचेरी ने भेजा था। तो पुडुचेरी की इस प्रस्ताव को मंजूर कर लिया है। टेन परसेंट आरक्षण जो कि पुडुचेरी में जो है मेडिकल एजुकेशन परस्यू करेंगे, जो कि गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल से पढ़े होंगे, उनको टेन परसेंट का आरक्षण वहाँ पे मिलेगा।
विश्व के पहले पोर्टेबल अस्पताल के बारे में क्या सही है? भारत ने विश्व के पहले पोर्टेबल अस्पताल आरोग्य मैत्री क्यूब का अनावरण किया था। आरोग्य मैत्री क्यूब, ये सही है। ये प्रोजेक्ट प्रधानमंत्री जी का था, प्रोजेक्ट भीष्म के अंतर्गत, जो कि प्रोजेक्ट भीष्म फेब 2022 में अनेबल किया गया था, उसके तहत इसको बनाया गया है। इसको मेडिटेक एक्सपो जो अभी गांधीनगर गुजरात में हुआ था, उसको वहाँ पे इनॉग्रेट किया गया ऑफिशियली। आंसर सही हो जाएगा डी, यहाँ पे सही है डी। आपसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं कि भाई विश्व का पहला पोर्टेबल अस्पताल कहाँ पे खोला गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा गांधीनगर गुजरात में इसको दिखाया गया था। एनसीईआरटी को अभी डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया है और ये भारत का तिरसठवां डीम्ड यूनिवर्सिटी बन चुका है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। एक्चुअली कुछ अलग पूछा है इसमें, मैंने कुछ और रिज्यूम कर लिया। इसमें पूछा है कि एनसीईआरटी के किस स्थापना दिवस के अवसर पर इसे डीम्ड यूनिवर्सिटी का स्टेटस मिल चुका है। तो एनसीईआरटी के तिरसठवें स्थापना दिवस के अवसर पर इसे डीम्ड यूनिवर्सिटी का स्टेटस दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी। दिल्ली के राजघाट के पास गांधी दर्शन में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की 12 फीट ऊंची प्रतिमा और गांधी वाटिका का अनावरण किसने किया है? ये किया है प्रेसिडेंट जी ने, द्रौपदी मुर्मू जी ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है, ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अमूल चीन में जो हांगझो में नाइनटीथ एशियन गेम्स हो रहे हैं, इसमें भारतीय दल का ऑफिशियल स्पॉन्सर नामित किया गया था, ये सही है। इकतीस अगस्त 2023 को नागर विमानन मंत्री श्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने नागर विमानन मंत्रालय के राज्य मंत्री जनरल विजय कुमार सिंह के साथ उत्कल या उत्कला हवाई अड्डे और उत्कला एवं भुवनेश्वर के बीच सीधी उड़ान का उद्घाटन किया। सही आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा one and two both correct, C. Coimbatore में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल जी ने किसकी प्रतिमा का अनावरण किया था? ये प्रतिमा का अनावरण किया गया था आर के शनमुगम चेट्टी का, क्योंकि ये कोयम्बटूर से ही थे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। एक अगस्त 2023 को, माफ़ कीजिएगा, अगस्त 2023 में केंद्रीय सड़क एवं परिवहन राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी जी ने विश्व की पहली इथेनॉल से चलने वाली टोयोटा की इनोवा हाई क्रॉस कार का 100 परसेंट इथेनॉल ईंधन संस्करण लॉन्च किया है। ये up to 100 percent ethanol fuel से चल सकती है, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। इसका नाम है मॉडल का इनोवा हाई क्रॉस, ये सही है। इसके बाद इसमें यह बताया जा रहा है कि विश्व की पहली B S six stage two विद्युतीकृत फ्लेक्स फ्यूल वाहन भी ये पहला है, इनोवा हाई क्रॉस। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी के सातवीं कक्षा के पाठ्यक्रम में इस साल राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर एक अध्याय हमारे वीर सैनिकों को श्रद्धांजलि शामिल किया गया है, या homage to our brave soldiers, इसको शामिल किया गया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, one and two both correct, C.
महान अभिनेता और आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय एन टी रामाराव के सम्मान में किसने एक स्मारक सिक्का जारी किया है? प्रेसिडेंट जी ने एक स्मारक सिक्का एन टी रामाराव के सम्मान में जारी किया था अगस्त में। ये यहाँ पे सही है। सितंबर 2023 में भारत सरकार ने घोषणा की थी कि वह जापान और चीन के चीन को पीछे छोड़कर बांग्लादेश के सबसे बड़े निर्यातक भागीदार बन गए हैं। तो बांग्लादेश का लार्जेस्ट एक्सपोर्ट पार्टनर, या माफ़ कीजिएगा कह सकते हैं, यस एक्चुअली एक्सपोर्ट पार्टनर की बात हो रही है। बांग्लादेश का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट पार्टनर इंडिया बन चुका है जापान और चाइना को पीछे छोड़ करके। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. America राज्य जॉर्जिया के गवर्नर ब्रायन केम्प ने आधिकारिक तौर पर किस महीने को राज्य के भीतर यानी कि जॉर्जिया के भीतर हिंदू विरासत माह के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो हिंदू हेरिटेज मंथ के रूप में मनाया जाएगा जॉर्जिया में अक्टूबर मंथ को, ऑप्शन नंबर सी, अक्टूबर। हर साल अक्टूबर को हिंदू हेरिटेज मंथ के रूप में मनाया जाएगा। अफ्रीकन यूनियन के बारे में बताइए क्या सही है। अफ्रीकन यूनियन 2001 में लॉन्च किया गया था डरबन दक्षिण अफ्रीका में 2001 में 26 जुलाई को। इसके अध्यक्ष हैं अजाली ओसोमोनी। इसका मुख्यालय अफ्रीकन यूनियन का अदीस अबाबा में है, इथोपिया में। 55 सदस्य राष्ट्र इसमें अफ्रीका के शामिल हैं। इसके बाद ये इक्कीसवां परमानेंट मेंबर बन गया जी ट्वेंटी का, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन यहाँ पे सही है। चंद्रयान टू और चंद्रयान थ्री के बारे में कुछ न्यूज़ आई थी। चंद्रयान थ्री ने, चंद्रयान थ्री मून लैंडर ने जहाँ पे लैंड किया था उस स्पॉट को नाम जा, जाना जाएगा शिव शक्ति के नाम से, मोदी जी ने अनाउंस किया था। देन इसके बाद है कि वो पॉइंट जहाँ पर चंद्रयान टू ने अपना मार्क छोड़ा था उसे तिरंगा के नाम से जाना जाएगा। ये अनाउंसमेंट पीएम मोदी जी ने की थी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है, डी उपर्युक्त सभी। निम्नलिखित में से किस वर्ष से प्रति यात्री छः करोड़ रुपए की लागत से अंतरिक्ष पर्यटन शुरू करने की योजना बनाई है इसरो ने? तो ये कहा है कि लगभग हम 2030 तक स्पेस टूरिज्म को लॉन्च कर देंगे और ये कॉस्ट आपको देनी पड़ेगी अगर आपको स्पेस टूरिज्म करना है तो। हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के राजौरी चिकरी लकड़ी शिल्प और मुक्ष बुज्जी चावल को जीआई टैग दिया गया है? जीआई टैग दिया गया है इनको जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन नंबर बी। अगस्त 2023 में गैबोन में सेना के अधिकारियों द्वारा राष्ट्रपति अली बोंगो ओडिम्बा के तख्ता पलट करने के बाद हम लोग कह सकते हैं कि अगस्त 2020 से लेकर अभी तक अफ्रीका के अशांत महाद्वीप में आठ देशों में तख्ता पलट हुए हैं, ठीक है, आठ कूप किए गए हैं। दो साल के पायलट प्रोग्राम के भाग के रूप में इस्लामिक बैंकिंग शुरू करने की योजना अनाउंस की है रशिया ने। इसके बाद दिल्ली उच्च न्यायालय ने ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर से पीड़ित दो बच्चों को उनकी स्थिति के इलाज के लिए स्टेम सेल थेरेपी से गुजरने की अनुमति दे दी थी। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन यहाँ पे सही हैं, डी।
नंदिनी अग्रवाल चर्चा में रही थी, मध्य प्रदेश की मुरैना से है नंदिनी और ये विश्व की यंगेस्ट सीए बन गई हैं, youngest chartered accountant Guinness book of world record में नाम दर्ज किया गया है और यंगेस्ट फीमेल सीए के रूप में भी ये बन गई हैं। दोनों कथन यहाँ पे सही है। इन्होंने फ़र्स्ट पोजीशन हासिल की थी सीए एग्जामिनेशन में 2021 वाले में। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above correct. निम्नलिखित में से किस राज्य ने गुरु गोरखनाथ बोर्ड की स्थापना की है? ये बोर्ड की स्थापना की थी राजस्थान ने, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में तमिलनाडु से किन उत्पादों को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? जदेरी नाम कट्टी मत्ती बनाना, चेदी बुट्टा सारी को और आतूर की बीटल लीव को, सभी को मिला है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। मृत्युदंड की सजा पा इसमें बेसिकली जो भारतीय न्याय संहिता आई है नई, जिसको भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता विधेयक कहा जा रहा है, बी एन एस एस, इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति ने यदि निष्पादन कर दिया तो उसके खिलाफ अदालत में अपील नहीं की जा सकेगी, ये नया प्रावधान है। फिर convicts right to mercy petition will be abolished if new Indian civil defence code B N S S becomes law. ये जब हम देखेंगे जब आएगा। भारत की पहली hydrogen fuel cell bus service Leh Ladakh में शुरू की गई है और इसको किसने शुरू किया है? एनटीपीसी ने। तो दोनों कथन यहाँ पे सही है, सी यहाँ पे सही है, both one and two correct, C. शिक्षा प्रौद्योगिकी मंच दीक्षा के बारे में क्या यहाँ पे गलत है? तो पहला है कि दीक्षा को आधुनिक रूप देने के लिए ओरेकल क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर का चयन किया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने, सही। इसके बाद ओरेकल के अनुसार शिक्षा प्रौद्योगिकी मंच जो है इसका नाम है digital infrastructure for knowledge sharing, Diksha को अधिक उन्नत और छात्रों के लिए अधिक सुविधाजनक बनाने का दायित्व सरकार ने ओरेकल कंपनी को सौंपा है, सही। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी, दोनों कथन यहाँ पे सही हैं तो इनकरेक्ट कोई भी है नहीं, डी। जुलाई 2023 में निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने यूएनएफपीए संस्था के साथ मिलकर के एआई चैटबॉट लॉन्च किया है? जस्ट आस्क यानी कि खुल के पूछो, इसको लॉन्च किया है मध्य प्रदेश ने, option number B. Government of India ने एक unified portal for agricultural statistics यानी कि यूपीएजी लॉन्च किया है। मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर ने इसको लॉन्च किया है। इसके बाद यूके में भारतीय समुदाय के लिए एक सांस्कृतिक और पाक कला केंद्र के रूप में काम करने वाला लंदन का प्रतिष्ठित इंडिया क्लब अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है, सही। आंसर सही हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. Odisha के किस जिले में स्क्रब टाइफस के संक्रमण की पुष्टि की गई थी? तो बरगढ़ में स्क्रब टाइफस यहाँ पे देखा गया था, बी यहाँ पे सही है। यशोभूमि कन्वेंशन सेंटर के बारे में कौन सा कथन सही है? इसमें कहा गया है कि द्वार दिल्ली के द्वारका में अत्याधुनिक कन्वेंशन सेंटर यशोभूमि का उद्घाटन किया गया है। दुनिया की सबसे बड़ी माइस सुविधाओं से लैस यानी कि meetings, incentives, conferences and exhibition, सबसे बड़ी एलईडी मीडिया सर्विसेज से लैस होने का दावा भी इसमें किया गया है। और फिर कहा गया है कि चौवन सौ करोड़ रुपए की लागत से ये करीब बना था। इसमें ग्यारह हज़ार डेलीगेट्स जो है एक बार में आ सकते हैं। हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ़ द अबव, यानी कि डी, उपर्युक्त सभी। टीबी मुक्त भारत एक्सप्रेस के बारे में में बताना क्या सही है? टीबी मुक्त भारत एक्सप्रेस को केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने अपने संसदीय क्षेत्र उधमपुर से हरी झंडी दिखाई थी। तो इसका आदर्श वाक्य था चलो चलें टीबी को हराएँ, स्लोगन इसका था। मेन ऑब्जेक्टिव था कि मेडिकल सर्विसेज जो वेरियस विलेजेस में और कंस्टिट्यूएंसी जो उनकी है उधमपुर में, उसमें प्रोवाइड की जाए और अवेयरनेस क्रिएट की जाए ट्यूबरकुलोसिस के अगेंस्ट। हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें सी, सारे कथन यहाँ पे सही है, सी। चलचित्र संशोधन अधिनियम 2023 लोकसभा द्वारा कब पारित किया गया था? तो लोकसभा द्वारा पारित किया गया था या जुलाई इकतीस 2023 को। राज्यसभा में इंट्रोड्यूस हुआ था ये 20 जुलाई 2023 को और राज्यसभा ने इसको पारित कर दिया था 27 जुलाई 2023 को। तो ये तीनों डेट्स ध्यान रखिएगा। तो अगर पूछे लोकसभा से कब पारित हुआ तो इकतीस जुलाई को। अब ये एक्ट कब बना? एक्ट बना था ये चार अगस्त को, चार अगस्त 2023 को। जन विश्वास अधिनियम के बारे में क्या सही है? जन विश्वास अधिनियम सत्ताईस जून 2023 को लोकसभा में और 2 अगस्त को राज्यसभा में पारित कर दिया गया था। इस विधेयक के माध्यम से एक सौ तिरासी ऐसे प्रोविजन है जिसमें पनिशमेंट वगैरह का प्रावधान है और काफ़ी जो पुराने हैं उनको डीक्रिमिनलाइज किया गया है। ठीक है, जन विश्वास बिल यहाँ पे लाया गया है, जन विश्वास एक्ट लाया गया है जिसमें बहुत सारे जो छोटे छोटे पनिशमेंट्स थे उनको ख़त्म किया गया है, जो विभिन्न प्रोविजंस थे। बयालीस सेंट्रल अधिनियमों से संबंधित उन्नीस मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट्स के उनको ख़त्म किया गया है इसमें। तो हमारा आंसर हो जाएगा D, all of the above correct. Ease of living और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करने के लिए लाया गया है, लिटिगेशंस को कम करने के लिए बेसिकली। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी। प्रधानमंत्री जी द्वारा संत शिरोमणि गुरुदेव श्री रविदास जी स्मारक की आधारशिला कहाँ पे रखी गई? तो ये रखी गई थी सागर डिस्ट्रिक्ट में, मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर ए। ये हमने लास्ट मंथ शायद कराया, एक बार फिर से देख लेते हैं। बारूदी सुरंगों का पता लगाने के लिए स्वायत्त अंडर वाटर वाहन लॉन्च किया गया है, autonomous under water vehicle for mining mine detection. तो इसका नाम है निराक्षी। इसको किसने लॉन्च किया? इंडिया ने, ऑप्शन नंबर ए। अभी हाल में अफ्रीकन कंट्रीज़ के पूर्वी भागों में 10 सितंबर को डैनियल नामक तूफान आया था जिससे काफ़ी क्षति हुई थी, तो ये सही है। अभी आपदाओं की बात करें तो September में बहुत बड़ी आपदा मोरक्को में आई थी। मोरक्को में 6.8 की इंटेंसिटी से यहाँ पे अर्थक्वेक आया था और 500 से अधिक लोगों की यहाँ पे आ, कह सकते हैं मृत्यु होने का अनुमान लगाया गया था। तो ये ध्यान रख सकते हैं। यूपीएजी के बारे में आपको बता चुके हैं। आंसर यहाँ पे हो जाएगा both of the above correct, one and two both correct.
निम्नलिखित में से किन देशों के ऑप्टिकल फाइबर के आयात पर एंटी डंपिंग ड्यूटी भारत ने लगाई है? Anti dump anti dumping duty Bharat ने लगाई है चाइना पर ये लगाई इंडोनेशिया पर और साउथ कोरिया पर। तो हमारा आंसर हो जाएगा one three four, one three and four. इन देशों के ऑप्टिकल फाइबर इन देशों से भारत आने वाले ऑप्टिकल फाइबर्स पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई गई है वन थ्री फोर बी। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने मैंग्रोव सेल की स्थापना की घोषणा की थी? मैंग्रोव सेल बनेगा वेस्ट बंगाल में, option number A. Adani group की कंपनी अंबुजा सीमेंट्स लिमिटेड जो है, इसने पाँच हज़ार करोड़ रुपए के उद्यम मूल्य पर संघी इंडस्ट्रीज लिमिटेड के अधिग्रहण की घोषणा की थी। तो संघी इंडस्ट्रीज लिमिटेड को एक्वायर किया है अंबुजा सीमेंट्स ने। उसके बाद तेलंगाना आईटी और इंडस्ट्रीज मिनिस्टर जो वहाँ के हैं तारक रामाराव, उन्होंने इंडिया के पहले एग्रीकल्चर डेटा एक्सचेंज एडेक्स और एग्रीकल्चर डेटा मैनेजमेंट फ्रेमवर्क को हैदराबाद में लॉन्च किया है। सही, हमारा आंसर हो जाएगा one and two both correct. इसमें इनकरेक्ट पूछा है तो इसमें हो जाएगा neither one nor two, C यहाँ पे सही है। उड्डयन मंत्री जो हैं ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने किस हवाई अड्डे पर एकीकृत कार्यालय परिसर उड़ान भवन का उद्घाटन किया है? सफदरजंग एयरपोर्ट में उड़ान भवन यहाँ पे शुरू किया गया है। तो एविएशन रेगुलेटर्स का ऑफिस होगा basically, option number A Safdarjung airport. 16 अगस्त 2023 को प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाले मंत्रिमंडल ने पीएम ई बस सर्विसेज को मंजूर कर दिया है। दस हज़ार ई बसेस करीब यहाँ पे चलाई जानी है। इसमें कहा गया है कि तीन लाख या उससे अबव जिन सिटीज़ की पॉपुलेशन है सेंसस 2011 के अनुसार, और सारे जो कैपिटल सिटीज़ हैं भारत की, राजधानी शहर हैं राज्यों के और यूटीज़ के, और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन और हिल स्टेट्स में यहाँ पे पीएम ई बस सर्विसेज शुरू की जाएगी। सही, हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी, कोई भी कथन यहाँ पे इनकरेक्ट नहीं है, डी। भारत में हिमालयी गिद्ध के कैप्टिव बंदी प्रजनन का पहला मामला निम्नलिखित में से कहाँ दर्ज किया गया है? ये पहला ऐसा कैप्टिव ब्रीडिंग कराई गई है गुवाहाटी में, option number C. Bharat internet Utsav जो है ये डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस और माई गॉव के सहयोग से कब से कब से कब बनाया गया था? सात जुलाई से लेकर 21 अगस्त के बीच, ऑप्शन नंबर ए। विश्व के दूसरे सबसे बड़े हिंदू टेम्पल के बारे में बताना है क्या सही है? World's second largest Hindu temple built outside India, Robbinsville township New Jersey में इसको इनॉग्रेट किया गया, इनॉग्रेट किया जाएगा आठ अक्टूबर को। स्वामीनारायण अक्षरधाम नाम इसका नाम रखा गया है, एक सौ तिरासी एकड़ में बना है। बारह हज़ार पाँच सौ वॉलंटियर्स द्वारा मिलकर के बनाया गया है। फाउंडेशन स्टोन इसका ले किया गया था 2011 में, तब से बन रहा है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी, सारे कथन यहाँ पे सही है। सबसे बड़ा टेम्पल भारत से बाहर जो बना है हिंदू टेम्पल वो कहाँ पे है? वो है अंकोर वाट में, कैम्बोडिया में।
अगस्त मंथ 2023 में विप्रो लिमिटेड ने किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान में जनरेटिव एआई उत्कृष्टता केंद्र का शुभारंभ किया? जनरेटिव एआई उत्कृष्टता केंद्र का शुभारंभ किया गया है आईआईटी दिल्ली के द्वारा, Indian Institute of Technology Delhi, option number C. September 2023 में निम्नलिखित में से किस राज्य ने स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण दो के अंतर्गत 100 परसेंट गाँव में ओडीएफ प्लस का दर्जा हासिल कर लिया है? तो ये किया है उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश ने अभी हाल में क्लेम किया है कि उनके सारे विलेजेस हो चुके हैं ODF plus, option number B. Uttar Pradesh government का कहना है पचानवे हज़ार सात सौ सड़सठ गाँव यानी कि हंड्रेड परसेंट विलेजेस अब स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फ़ेज़ टू के अंतर्गत ओडीएफ प्लस का स्टेटस हासिल कर चुके हैं। बी। अगस्त 2023 में निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित परवनार नदी के मार्ग को स्थायी रूप से परिवर्तित कर दिया गया है? तो ये परिवर्तित किया गया है तमिलनाडु में। तमिलनाडु में नदी बहती है परवनार नदी, option number D. Neyveli lignite corporation limited द्वारा ये कार्य पूरा किया गया है। अगस्त 2023 में ब्रिक्स समूह में निम्नलिखित में से किन देशों को शामिल करने की घोषणा की गई थी? तो Argentina, Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arab, UAE सब शामिल होंगे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है, डी। किस राज्य की सरकार ने नक्सली आम आत्मसमर्पण पुनर्वास सह राहत नीति मंजूर की है? मंजूर किया था मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने, option number C. Mission life पर केंद्रित एक विशेष प्रदर्शनी के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? संयुक्त राष्ट्र हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क यूएस में मिशन लाइफ पर एक विशेष प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। भारत ने इसको किया था सोलह सत्रह अगस्त को। सस्टेनेबल लाइफस्टाइल को प्रमोट करना इसका उद्देश्य है। मिशन लाइफ ये initiative United Nation secretary general Antonio Guterres के साथ मिलकर पीएम मोदी जी ने लॉन्च किया था। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी। कोई भी कथन इसमें इनकरेक्ट नहीं है, डी यहाँ पे सही है। देश का पहला गाँव एटलस जो है कहाँ पे ये एनेबल किया गया था गोवा में, हम बता चुके हैं आपको। किस राज्य के हाईकोर्ट के नए भवन का शिलान्यास जो है द्रौपदी मुर्मू हमारे प्रेसिडेंट जी ने किया था मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर ए। अगस्त 2023 में निम्नलिखित में से किस राज्य के सबसे बड़े लंबे नीलांचल फ्लाईओवर का उद्घाटन किया गया है? नीलांचल फ्लाईओवर ये बना है असम में। ये राज्य का सबसे लंबा फ्लाईओवर का बताया जा रहा है। 2.63 किलोमीटर इसकी लेंथ है। इसको अनुपम निर्माण प्राइवेट लिमिटेड फ्लाईओवर पहले कहा जाता था, लेकिन अभी जाना जाएगा नीलाचल फ्लाईओवर के नाम से। ब्रिटेन ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए ग्रीन क्लाइमेट फंड में दो अरब अमेरिकी डॉलर्स प्रदान करने की घोषणा की है। इसके बाद एफ एस एस I ने कह दिया है कि मिथुन को एक फूड एनिमल यानी खाद्य पशु के रूप में माना जाएगा। ठीक है, मिथुन को अब खाया जा सकेगा, ये कहा गया एफ एस एस I ने। और लिटरेसी वीक यहाँ पर बनाया गया था नव भारत साक्षरता कार्यक्रम के अंतर्गत, एक से आठ September को, ये सही है। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी। कोई भी एक्चुअली इसमें पूछा है कौन सा कथन सही है, तो इसमें हो जाएगा all of the above correct.
यहाँ पे आंसर हो जाएगा डी, उपर्युक्त सभी। अगस्त 2023 में निम्नलिखित में से किस दिवस के उपलक्ष्य में दुबई में भारत उत्सव का आयोजन किया गया था? तो भारत के स्वतंत्रता दिवस के दिन भारत उत्सव का आयोजन किया गया था, सी। और बेसिकली इसका गोल क्या था? इंडियन कल्चर को हाईलाइट करना और डिफरेंट आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन हैं उनको प्लेटफॉर्म देना। हमसे सिंपली उल्टा पूछ सकते हैं कि भाई आ, इंडिया के इंडिपेंडेंस डे के दिन किस जगह पर जो है भारत उत्सव मनाया गया तो इसका आंसर हो जाएगा दुबई। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एनपीसीआई ने फाल्कन नामक भारत का स्वदेशी ब्लॉकचेन ब्लॉकचेन समर्थित ओपन सोर्स प्रोजेक्ट लॉन्च करने की घोषणा की है। उनतीस अगस्त को एनएचआरसी ने ट्रांसजेंडर पर्सन्स के कल्याण सुनिश्चित करने के लिए केंद्र और राज्य सरकारों को एडवाइजरी जारी की है। सही। नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने अरुणाचल प्रदेश के लोहित ज़िले में नवविकसित तेजू हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। तो तेजू एयरपोर्ट जो है कहाँ पे सिचुएटेड है? अरुणाचल प्रदेश का ये। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें इसमें भी हमारा आंसर हो जाएगा सी। सारे कथन सही हैं। सी। इंडियन बैंक ने कितने शहरों में स्टार्टअप सेल का शुभारंभ किया? स्टार्टअप सेल का, स्टार्टअप सेल्स का शुभारंभ किया है, सेल लिख गया है। स्टार्टअप सेल्स का शुभारंभ किया दस राज्यों में, दस शहरों में बेसिकली, उनके नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं। आंसर हो जाएगा यहाँ पे सी, टेन। सितंबर 2023 में निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने बायोडिग्रेडेबल और बायो वेस्ट के उपयोग को बढ़ाने को बढ़ावा देने के लिए गोबरधन के लिए एक एकीकृत पंजीकरण पोर्टल पेश किया है? Has introduced a unified registration portal for cow dung hill. यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन करेंगे, यहाँ पे हो जाएगा गोवर्धन। तो गोवर्धन के रजिस्ट्रेशन के लिए पोर्टल शुरू किया है मिनिस्ट्री ऑफ़ जल शक्ति ने, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय प्रधानमंत्री की ग्रीस यात्रा के बारे में बताना क्या सही है? मोदी जी ग्रीस यात्रा पर जाने वाले 40 वर्षों में पहले प्रधानमंत्री भारत के बने थे। मतलब 40 वर्षों में किसी भारतीय प्रधानमंत्री मंत्री की पहली यात्रा रही थी अगस्त 2023 में। उन्नीस सौ तिरासी में the then prime minister of India India Indira Gandhi जो है ग्रीस गई थी, उसके बाद कोई नहीं गया था। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी। सारे कथन यहाँ पे सही है, कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। तमिलनाडु में किसके द्वारा बहुउद्देशीय समुद्री शैवाल पार्क की स्थापना के लिए आधारशिला रखी गई है? ये रखी है पुरुषोत्तम रूपाला ने, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। India first fisheries aqua park in the form of multipurpose seaweed park, ये तमिलनाडु में जो है बनेगा, वालामवूर रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु में। इसके इसके लिए अनाउंसमेंट सबसे पहले कब किया गया था? यूनियन बजट 2021 में किया गया था, ये ध्यान रख सकते हैं। सितंबर मंथ 2023 में निम्नलिखित में से किन दो देशों की सीमा के पास विश्व की सबसे पुरानी कास्ट संरचना की खोज की गई थी? जाम्बिया और तंजानिया के बॉर्डर पर करीब World oldest wooden wooden structure खोजा गया था, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सऊदी अरब के रियाद में यूनेस्को वैश्विक धरोहर समिति की पैंतालीसवीं बैठक या फिर ये सत्र जो हुआ था, इसमें पश्चिम बंगाल स्थित शांति निकेतन को भारत की इकतीसवीं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया था। तो इकतीसवीं थी शांति निकेतन। फिर कुछ ही दिन बाद ये मतलब न्यूज़ आती है एक ही दो दिन बाद की बयालीसवीं वर्ल्ड हेरिटेज साइट भारत की बन गई है होयसाल डायनेस्टी के टेम्पल्स। होयसाल डायनेस्टी के कर्नाटक में जो तेरहवीं शताब्दी के टेम्पल्स हैं, उनको भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. सितंबर 2023 में संत आदि शंकराचार्य की 108 फुट ऊंची भव्य प्रतिमा का अनावरण कहाँ पे किया गया है? ये किया गया है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में अनवील की गई है। इसको एकात्मता की प्रतिमा या फिर स्टैचू ऑफ वननेस कहा जा रहा है। Statue of oneness Mandhata hills जो पड़ते हैं ओंकारेश्वर के पास, खंडवा डिस्ट्रिक्ट में नर्मदा नदी के किनारे, वहाँ पे आदि शंकराचार्य की प्रतिमा लगाई गई है। श्रीलंका में अभी कर्नाटक सांस्कृतिक महोत्सव मनाया गया था, इसके संबंध में क्या सही है? भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका में पहली बार कर्नाटक सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया गया। और फिर केरल में प्रसिद्ध तथा सबसे बड़े सांस्कृतिक सांस्कृतिक उत्सव तिरुओणम का त्यौहार बनाया गया, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा C, one and two both correct, C. CM elevate कार्यक्रम के बारे में हमने बताया था, ये किसने शुरू किया है? ये मेघालय में शुरू किया गया सीएम एलिवेट कार्यक्रम। भारत के पहले लाइट हाउस फेस्टिवल के बारे में बताना है क्या सही है? लाइट हाउस फेस्टिवल केंद्रीय पत्तन, पोत और परिवहन जलमार्ग मंत्रालय की तरफ से शुरू किया गया है गोवा के पणजी में। गोवा के पणजी में ये लाइट हाउस फेस्टिवल का पहला एडिशन लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य भारत के पिछहत्तर प्रतिष्ठित जो लाइट हाउस हैं उनके समृद्ध इतिहास को पुनर्जीवित करना और उनकी शानदार गाथाओं के बारे में दुनिया को बताना। हमारा आंसर हो जाएगा C, one and two both correct. Ganjari अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम जो उत्तर प्रदेश में वाराणसी के पास बन रहा है, इसका शिलान्यास किया गया है पीएम मोदी जी के द्वारा तेईस September को। मॉडर्न international क्रिकेट स्टेडियम जो है तीस एकड़ में बनेगा, साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की लागत से गंजारी राजा तालाब वाराणसी में। बीसीसीआई इसमें तीन सौ तीस करोड़ रुपए इस स्टेडियम के कंस्ट्रक्शन के लिए इन्वेस्ट करेगी। हमारा आंसर हो जाएगा डी, सारे कथन यहाँ पे सही है। कृषि क्रांति के उद्देश्य से कौन सी पहले शुरू की गई थी? किसान ऋण portal, door to door KCC campaign और weather information network data system winds manual, सभी के सभी लॉन्च की गई थी इस मंथ। वन टू एंड थ्री सही है। कृषि ऋण और बीमा, फसल बीमा पर केंद्रित ये इनिशिएटिव शुरू किए गए थे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी के द्वारा संयुक्त रूप से। डोर टू डोर किसान क्रेडिट कार्ड अभियान, मौसम सूचना network data system winds manual और किसान ऋण portal. National medical commission of India को एक ग्लोबल रिकॉग्निशन मिला है world federation for medical education के द्वारा और टेन ईयर का रिकॉग्निशन मिला है।
टेन ईयर के रिमार्केबल कार्यकाल के लिए एक रिकग्निशन यहाँ पे मिला है World Federation of Medical Education के द्वारा। ओल्ड पार्लियामेंट बिल्डिंग को संविधान सदन के रूप में जाना जाएगा, क्योंकि अब सारी बैठक न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग में होने लगी है। गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ने एक नेशनल साइंस अवार्ड शुरू करने की बात कही है और इसको नेशनल साइंस अवार्ड के नाम से जाना जाएगा। सही। अभी तक शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार ही सबसे बड़ा साइंटिफिक पुरस्कार था मतलब साइंस के क्षेत्र में दी जाने वाला, लेकिन अब ये नया पुरस्कार गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया है। हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें इसमें सही हो जाएगा उपर्युक्त सभी, all of the above correct. Nuakhai उत्सव कहाँ मनाया जाता है? नुआखाई फेस्टिवल मनाया जाता है ओडिशा में, ऑप्शन नंबर बी। तेरह सितंबर 2023 को प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने कागज रहित कामकाज को बढ़ाने के लिए गुजरात विधानसभा की नेशनल ई विधान एप्लीकेशन परियोजना का उद्घाटन किया। मेन गोल नीवा यानी कि नेशनल ई विधान एप्लीकेशन का है कि सारे लेजिस्लेचर्स को डिजिटल हाउसेस के रूप में कन्वर्ट किया जाए जहाँ पर कागज रहित काम होता हो। तो हमारा आंसर हो जाएगा one and two both correct. Gujarat पहला ऐसा स्टेट बन सकता है जो नेशनल वो वन नेशन वन एप्लीकेशन को लागू कर ले जाए, लेकिन अभी इसमें हुआ नहीं है, ध्यान रखिएगा। सी यहाँ पे सही है। उधमपुर रेलवे स्टेशन जो फिरोजपुर डिवीज़न में है जम्मू कश्मीर में, इसका नाम बदल करके शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन रख दिया गया है, सही। मोदी जी के नेतृत्व में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का विस्तार किया गया है 2023 से 24 से लेकर 2025-26 तक तीन वर्षों का इसको विस्तार दिया गया है। वैश्विक पर्यटन दिवस के अवसर पर मेघालय के पूर्वी खासी हिल्स जिले में कोंगथोंग विलेज ने राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गाँव का प्रतिष्ठित पुरस्कार हासिल किया है। ये सही। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें वन टू एंड थ्री सभी सही, इनकरेक्ट कोई नहीं है, आंसर हो जाएगा डी। आदि पेरुक्कू महोत्सव जो कि एक मानसून फेस्टिवल है, किस राज्य में मनाया जाता है? ये मनाया जाता है तमिलनाडु में, तमिलनाडु में, ऑप्शन नंबर बी।